हेलो बच्चों, welcome to Apni Kaksha. आज इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं आपका another chapter which is diversity in living organisms. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ये जो टर्म डाइवर्सिटी है ना, ये बायोडाइवर्सिटी से आया है। बायोडाइवर्सिटी को अगर हम स्प्लिट करें तो बायो का मतलब हो गया लिविंग एंड डाइवर्सिटी मतलब वेराइटी। हमारी अर्थ के ऊपर अभी तक जितने भी ऑर्गेनिजम्स डिस्कवर हो चुके हैं, approximately 1.9 billion organisms have been discovered yet, and it is said कि अभी भी 92% अर्थ को एक्सप्लोर करना बाकी है, यानी कि we don't know how many new organisms can be found. तो इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से ऑर्गेनिजम्स को अरेंज किया गया है, क्योंकि वो ऑर्गेनिजम्स इतने अलग हैं एक दूसरे से, कुछ के अंदर फिजिकल डिफरेंसेस होंगे, सबका न्यूट्रिशन सेम नहीं हो सकता, सारे ऑर्गेनिजम्स का लोकोमोशन का, रेस्पिरेशन का एंड लाइफ प्रोसेसेस का तरीका अलग-अलग है। इतने सारे कलर के, शेप के और सेल के ऑर्गेनिजम्स हमें देखने को मिलते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हम करने वाले हैं उनको क्लासीफाई। क्लासीफाई का मतलब होता है उनको ग्रुप्स में अरेंज कर देना, जिससे हम उसकी स्टडी को अच्छे से कर पाएँ। जैसे हम स्कूल्स में एक लेवल के अकॉर्डिंग बच्चों को डालते हैं, क्लास वन का जो बच्चा होगा वो उस मेंटल लेवल के अकॉर्डिंग होगा, then as के अकॉर्डिंग हम उनको ग्रुप्स में डालते हैं, राइट। इस पूरे चैप्टर को उसी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे हमने ग्रुप्स बनाए हैं और फिर उनके कैरेक्टर्स को डिस्कस किया है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स का मतलब सिर्फ प्लांट्स और एनिमल्स ही नहीं है, बहुत सारे ऐसे क्रिएचर्स हैं जो माइक्रोस्कोपिक भी हैं, जो पानी के अंदर जाके रह रहे हैं और हमें लगता है वो शायद नॉन लिविंग होंगे, but they are actually living, जैसे कि एल्गी एंड लाइकन्स। सो ये एग्जाम्पल्स और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे जब हम इस चैप्टर को करेंगे आगे। नाउ जो हमने पूरा क्लासिफिकेशन करना है, एक्चुअली साइंटिस्ट पहले काफ़ी कंफ्यूज थे कि वो किस तरीके से क्लासीफाई करें। तो साइंटिस्ट ने ना किंगडम्स बनाने शुरू कर दिए, यानी कि सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन स्टार्ट हुआ था वो सिर्फ दो ग्रुप से हुआ था, एक बना दिया प्लांट्स और एक बना दिया animals. Well thanks to Carl Linnaeus, इन्होंने ही इस किंगडम की क्लासिफिकेशन को स्टार्ट कर दिया था, but it was not easy even after that कि हम सारे ऑर्गेनिज्म को सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स और एनिमल्स में डाल दें। अमीबा सुना होगा आपने, अमीबा को हम प्लांट और एनिमल किसी में भी नहीं डाल पा रहे थे। ऑल्सो सारे प्लांट्स जैसे ऑर्गेनिजम्स उसके जैसे नहीं दिखते। अगर आप प्लांट्स के बारे में सोचो तो आपके दिमाग में एक इमेज आती होगी कि बड़ी लंबी सी स्टेम होगी, लीव्स होंगे, रूट्स होंगे, फ्रूट्स एंड फ्लावर्स होंगे, but not actually all plants are like that. तो हमें और ज़्यादा सोचना पड़ा और उसके बाद आया था फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो कि दिया था आर एच विटेकर ने।
उन्होंने पांच किंगडम्स बना दिए थे जो कि थे Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. अब हमारे पास थोड़ा इजी हो गया था क्लासिफाई करना, बट इतने पांच किंगडम्स ही सफिशिएंट नहीं थे, हमें सब ग्रुप्स बनाने पड़ रहे थे। जैसे क्लास में बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं तो हम सेक्शंस बना देते हैं ना, ऐसे ही हमें बार बार इसमें सेक्शंस बनाने पड़ रहे थे ऑर्गेनिजम्स की सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस को देखते हुए। तो kingdom Monera, Protista, Fungi and Plantae, Animalia, these are actually the kingdoms. उसके बाद भी डिवीजन हुआ। सबसे पहले आता है किंगडम, उसके बाद हम डिवाइड कर देते हैं उसको फाइलम में। Kingdom, phylum, class, order, family, genus and species, यानी कि हमने इतने लेवल्स पर उनको डिवाइड करना शुरू किया था। एंड इस चैप्टर के अंदर आपको सिर्फ डिवीजन तक ही पढ़ना है, यानी कि कितने किंगडम्स हैं, फिर उनकी कौन कौन सी डिविजन्स हैं। यानी कि हम सबसे पहले क्लास 1 2 3 4 5 पढ़ लेंगे एंड फिर हम उसमें देखेंगे कि कौन से सेक्शंस बनाए गए हैं और ऑर्गेनिजम्स को कैसे प्लेस किया गया है। इसके साथ इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं टैक्सोनॉमी के बारे में। Now what is taxonomy actually, ये हम एग्जाम्पल से समझते हैं। ये जो बर्ड है इसको हिंदी में गोरैया बोला जाता है, पाकिस्तान में इसका कोई और नाम होगा, इंग्लैंड में इसको हाउस स्पैरो के नाम से जानते हैं और जापान में इसको सुजने के नाम से जानते हैं। अब इमेजिन करो अगर इन सारी कंट्रीज के साइंटिस्ट एक दूसरे से मिलने गए और उन्होंने जब इस बर्ड को देखा होगा तो वो अलग-अलग नाम से उसको बुला रहे होंगे, जिसकी वजह से काफ़ी कंफ्यूजन हो सकती है क्योंकि वो साइंटिस्ट है और उनको बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करनी है। तो इसीलिए इस काम को आसान करने के लिए आया एक नॉमेनक्लेचर, जिसका मतलब होता है नामकरण करना। science की लैंग्वेज में इन ऑर्गेनिजम्स का नेम रख दिया गया which is known as scientific name. तो कुछ रूल्स के साथ इन नेम्स को यूज़ किया जाता है। हमें वो छोटे-छोटे रूल्स पढ़ने हैं कि साइंटिफिक नेम को कैसे लिखा जाता है। जो हमने सारी डिवीजन करी है किंगडम से लेकर स्पीशीज तक, उसी के बेस पर इनके नेम्स रखे गए हैं। साथ ही साथ लास्ट में हम साइंटिस्ट का नाम भी अटैच कर सकते हैं कि कौन से साइंटिस्ट ने उस ऑर्गेनिज्म की डिस्कवरी करी है। आप चार्ल्स डार्विन को तो जानते ही होंगे, who is actually known as father of evolution. उन्होंने बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स को स्टडी किया था और अपनी एक बुक बनाई थी जिसका नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। हम एवोल्यूशन के साथ साथ ही ऑर्गेनिजम्स के डिफरेंसेस को और सिमिलैरिटीज को कंपेयर करते हैं। डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज सिर्फ एक्सटीरियर या फिर हम उनको मॉर्फोलॉजिकली ही डिवाइड नहीं कर सकते, यानी कि सिर्फ फिजिकल अपीयरेंसेस के अकॉर्डिंग हम ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप्स में नहीं डाल सकते। हमें उनके इंटरनल ऑर्गेनल पार्ट्स यानी कि, एनाटॉमी की स्टडी भी करनी होती है कि उनका इंटीरियर बॉडी डिज़ाइन किस तरीके से है। ऑल्सो हम उनके एंसेस्टर्स की स्टडी करते हैं जिससे हम रिलेट कर पाते हैं कि किस तरीके से वो इवॉल्व हुए हैं और कितने सिमिलैरिटीज़ उनके अंदर हमें देखने को मिलेंगी। हमारे इंडिया के अंदर ही हमें 12 मेगा बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है। So let's dive into the chapter to see कि किस तरीके से अलग अलग बैक्टीरियाज, प्रोटोजोअन्स, फंगी, अलगी और प्लांट्स और एनिमल्स की वैरायटी हमें देखने को मिलती है। So let's start with the chapter now. So सबसे पहले देखते हैं NCERT की डेफिनेशन क्या कहती है क्लासिफिकेशन के बारे में। The arrangement of organisms in groups on the basis of their similarities and differences is called classification. आप क्लासिफिकेशन को ना एक स्कूल की तरह समझो, जैसे स्कूल में हम बच्चों की एज और मेंटल लेवल के अकॉर्डिंग उनको अलग अलग क्लासेस में रख देते हैं ना। क्लास वन का बच्चा कितना अलग होता है class 10th और ट्वेल्थ के बच्चे से, राइट? तो वो डिफरेंसेस हमें इनमें भी देखने को मिलेंगे और उसी के अकॉर्डिंग हम उनको ग्रुप्स में डाल देते हैं। और जो उसकी स्टडी होती है सारी, that is taxonomy. Classification process का मतलब वही है कि हम किस क्लास में कौन से ऑर्गेनिज्म को डाल रहे हैं। तो अब हम देखते हैं बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हो गए हैं अर्थ पे, तो सबको क्लासीफाई करना बहुत ज़रूरी है उनकी स्टडी को ईजी करने के लिए। अब जैसे हमने बच्चों को एज के अकॉर्डिंग और मेंटल लेवल के अकॉर्डिंग क्लासेस में डाला हुआ है, अब हम इसमें क्या बेस रखने वाले हैं, क्या वो कैरेक्टर्स होंगे जिसके बेस पर हम क्लासीफाई करने वाले हैं। जो सबसे पहला बेसिस होता है ना डिवीजन का, वो होता है कि उनके पास किस तरीके का सेल है। अब हम जो चैप्टर कवर करके आए हैं the fundamental unit of life, उसमें आपने पढ़ा था कि दो तरीके के सेल्स होते हैं, एक होता है प्रोकैरियोटिक सेल और एक होता है यूकैरियोटिक सेल। तो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं प्रिमिटिव टाइम के, प्रो का मतलब क्या होता है प्रिमिटिव, और यू का मतलब क्या होता है, प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव और कैरियोटिक का मतलब क्या होता है न्यूक्लियस, यानी कि वो सेल्स जिनके अंदर पुराने टाइम के न्यूक्लियस हैं, दैट इज प्रोकैरियोटिक सेल। और यूकैरियोटिक सेल हम देख लेंगे उसका कि वो अच्छे से न्यूक्लियस उसके अंदर डेवलप्ड है या नहीं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अच्छे से है या नहीं। तो उस बेस पे सबसे पहली जो हमारी डिवीजन होगी वो ये हो जाएगी कि जो ऑर्गेनिज्म है वो प्रोकैरियोटिक है या फिर यूकैरियोटिक है। पहला डिवीजन हो गया ये। उसके बाद दूसरा हमें देखना है उनका बॉडी का डिजाइन कैसा है। एक सेल से बना हुआ है तो हम बोल देंगे ना वो ऑर्गेनिज्म यूनिसेल्यूलर हो गया, और बहुत सारों से मिलकर बना है तो हम बोल देंगे मल्टी सेल्यूलर हो गया, क्योंकि हमारी अर्थ पे बहुत सारे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स भी हैं, मतलब एक सेल से बने हुए वाले ऑर्गेनिजम्स में भी इतनी वैरायटी है, तो हमें ग्रुप्स में डालना बहुत ज़रूरी था। आगे देखते हैं, अ, इसके बाद है प्रोडक्शन ऑफ फूड, खाना कैसे ले रहे हैं, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है या फिर हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। और अगर आपको याद हो, ऑटोट्रॉफिक का मतलब होता है अपना खाना खुद बनाने वाले, यानी कि उनके अंदर इस काम को करने के लिए क्लोरोफिल होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इसके भी और टाइप्स होते हैं।
हेट्रो का मतलब डिफरेंट, यानी कि अपना खाना किसी और ऑर्गेनिज्म से लेना। इसके भी अब अलग-अलग टाइप्स हो गए थे। कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन दिखाते हैं। होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि एक ऑर्गन जैसे कि माउथ का यूज करना अपने खाने को अंदर लेके जाने के लिए, तो वो तो हो गया first type holozoic mode of nutrition. उसके बाद क्या होता है, सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ये सैप्रोफिटिक मोड का मतलब होता है कि कोई ऑर्गेनिज्म किसी डेड ऑर्गेनिज्म पे अपना खाना ले रहा हो। जैसे कि आपने देखा होगा प्लांट्स और एनिमल्स जो मर जाते हैं वो थोड़े टाइम बाद अपने आप ही हमारी अर्थ से, अ, मिट्टी में मिल जाते हैं। बोलते हैं ना डीकम्पोजिशन हो गया। इसका मतलब है कि कुछ ऐसे माइक्रोस्कोप वाले ऑर्गेनिजम्स हैं जो उसको फीड कर रहे हैं और हमारी अर्थ से मिट्टी में उसको मिक्स कर रहे हैं। तो वो मोड ऑफ न्यूट्रिशन ही होता है सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ये हम माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर देखने को हमें मिलता है, ठीक है। इसके बाद हमें पढ़ना है एक parasitic mode of nutrition. Parasitic में क्या होता है कि किसी होस्ट बॉडी यानी कि किसी और लिविंग ऑर्गेनिज्म को या उसका खाना हम यूज कर लें। जैसे कि आपने देखा होगा वर्म्स, वर्म्स कीड़े, वो क्या करते हैं, दूसरों के इंटेस्टाइन में चले जाते हैं और उनका वहीं से डाइजेस्टेड खाना उनका मेन फूड बन जाता है। एक होस्ट बॉडी चाहिए होती है। जैसे अगर हम लाइस और टिक की बात करें, ये ऐसे इंसेक्ट्स हैं जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स की बॉडी या हेयर में जाकर उनके ब्लड पे फीड करते हैं, राइट। तो वो भी एक तरीके का कैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो गया, पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। आगे जाके ना हम इन टर्म्स का यूज करने वाले हैं, तो आप फिर से समझिए कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन एक तो होता है ऑटोट्रॉफिक कि खुद बना लेंगे, एक होता है हेटेरोट्रॉफिक कि दूसरों से लेना है। इसमें भी अब तीन डिवीजन्स हैं। हम जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन फॉलो करते हैं वो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, क्योंकि हमारे पास एक स्पेशल डेवलप्ड ऑर्गन है जिसका नाम है माउथ, हम उससे खाना लेंगे, उसके बाद डाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा। सैप्रोफिटिक डेड ऑर्गेनिजम्स, इसके एग्जाम्पल मोस्टली बैक्टीरिया और फंगस हमने सुने हैं। And then parasitic mode of nutrition, अभी मैंने बताया वर्म्स हो गए एंड लाइसोटिक, ये parasitic mode of nutrition show करते हैं। तो अब हम ये टर्म्स का यूज करने वाले हैं कि कोई ऑर्गेनिज्म ऑटोट्रॉफिक है, पैरासिटिक है, सैप्रोफिटिक है एंड दिस एंड दैट। इसके बाद जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है हम उसके अकॉर्डिंग डिसाइड करेंगे कि अगर एक सेल से बना हुआ है तो सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया। उसके बाद कुछ ऑर्गेनिजम्स यहीं पर खत्म हो जाएंगे तो मल्टी सेल्यूलर या फिर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया। कुछ होते हैं जिनमें ऑर्गन्स की डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाती है। तो ये लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो हमने पढ़ा हुआ है इसके अकॉर्डिंग भी हम डिवाइड कर देते हैं ऑर्गेनिजम्स को कि वो सेल्यूलर लेवल पर है या फिर, अ, पूरी बॉडी या ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है उनके अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बेसिस थे जिनके अकॉर्डिंग हमने क्लासिफिकेशन स्टार्ट किया। जैसे एज को देखते हुए हम बच्चों को क्लासेस में डालते हैं, उनके मेंटल लेवल को देखते हुए हम उनको क्लासेस में डालते हैं, ऐसे ही इन सारे फीचर्स को देखते हुए हम ग्रुप्स में उनको डालने वाले हैं, ठीक है।
आगे देखो, ये सारी बेसिस ऑफ डिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको देखने हैं बॉडी के पार्ट्स, यानी कि, अ, अगर सारे पार्ट्स उन ऑर्गेनिज्म के अंदर हैं तो एक अलग ग्रुप बन जाएगा। कुछ ऑर्गेनिजम्स होंगे जिनके अंदर सारे बॉडी के पार्ट्स नहीं होंगे तो एक अलग ग्रुप बन जाएगा। ये भी एक बेसिस ऑफ डिवीजन माना गया है। Now there is a note for you. These features can differ both in plants and animals. Very obvious ना, ये जो हमने बेसिस बनाए हैं जिसके अकॉर्डिंग हम ग्रुप्स बनाने वाले हैं वो प्लांट्स और एनिमल्स में काफ़ी अलग होने वाले हैं। As they differ both in plants and animals, they differ in their body design. ये ज़्यादा डिफरेंसेस हमें प्लांट्स में और एनिमल्स में देखने को मिलेंगे क्योंकि उनका बॉडी का डिज़ाइन इतना अलग है। Subgroups are made because of prominent designs and characteristic features. आपको बहुत अच्छे से प्लांट्स और एनिमल्स के डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं, तो वो डिफरेंसेस की वजह से बहुत ईजी है उनको अलग-अलग ग्रुप्स में डालना, ठीक है। इसके बाद हमें देखना है टू किंगडम क्लासिफिकेशन। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब साइंटिस्ट ने दिमाग लगाना शुरू किया कि अरे सारे ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करनी है तो स्टडी करना बहुत मुश्किल हो रहा है, एक काम करते हैं ग्रुप्स बना देते हैं, फिर थोड़ा ईजी हो जाएगा ग्रुप्स के बारे में डिसाइड करना। तो सबसे पहले जो टू किंगडम क्लासिफिकेशन आया था वो कार्ल्स लीनियस ने दिया था। कुछ ऐसे दिखते थे ये, और जो दो किंगडम्स इन्होंने बता, बना दिए थे ना, हमारी तरह उन्होंने सोचा होगा कि हाँ एक ग्रुप बना देते हैं प्लांट्स का और एक ग्रुप बना देते हैं एनिमल्स का। तो ये दो किंगडम की क्लासिफिकेशन सबसे पहले बन गई थी, ठीक है। उसके बाद आए थे हमारे दूसरे साइंटिस्ट जिन्होंने बोला कि इतनी सारी वैरायटी है, दो किंगडम्स में कैसे हम डिसाइड कर सकते हैं, क्या सारे ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट्स हम सोच रहे होंगे, ओके इसकी बात करते हैं, क्या बैक्टीरिया को हम किस में डालेंगे, प्लांट्स में या एनिमल्स में? या फिर आपने बहुत सारे ऐसे अलगी और लाइकन जैसे ऑर्गेनिजम्स देखे होंगे, वो किस में जाने वाले हैं? वो प्लांट्स जब हम सोचते हैं तो हमारे दिमाग में एक फीचर आता है, एक लंबी सी स्टेम होगी, लीव्स निकल रही होंगी, फ्लावर्स निकल रहे होंगे, पर क्या सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं? तो ये तो सफिशिएंट नहीं था फॉर श्योर। इसके बाद जो दूसरे साइंटिस्ट आए थे, let me tell you one more thing, आप हायर क्लासेस में पढ़ने वाले हैं कि टू के बाद सीधा फाइव किंगडम नहीं आया था, इसके बीच में और भी किंगडम्स आए थे। थ्री किंगडम आया, फोर किंगडम आया, उसके बाद जाकर फाइव किंगडम आया। बट हम NCERT रिस्ट्रिक्टेड ही पढ़ेंगे, जो आपके सिलेबस में है हमें वही पढ़ना है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन और अब आ गया फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। यस, आपको इसमें साइंटिस्ट का नाम जरूर याद करना है। तो आर एच विटेकर थे जिन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया, लास्ट में डाल दिया इन्होंने प्लांटेई और एनिमेलिया को। उसके बाद इन्होंने तीन मेन किंगडम्स बना दिए, Monera, Protista, Fungi, Plantae and then Animalia. तो अब हम देखेंगे कि क्या-क्या कैरेक्टर्स इन्होंने रखे। अ, थोड़ा और डीप चले गए थे कैरेक्टर्स को देखते हुए और फिर इन्होंने स्टडी करके ये पांच अलग-अलग किंगडम्स बना दिए। अब हमें देखना है, आप इनको क्लास समझ सकते हो कि किस तरीके से क्लासेस में हम बच्चों को डालते हैं। तो मान लो ये क्लास वन हो गई, ये क्लास टू हो गई, ये क्लास थ्री हो गई, ये क्लास फोर हो गई, ये क्लास फाइव हो गई। ऐसे करके याद करोगे ना तो सारे फीचर्स अच्छे से याद हो जाएंगे। तो चलो अब हम स्टार्ट करेंगे एक एक किंगडम इंडिविजुअली।
ये आपको चैप्टर के एंड में बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, फिर भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि कार्ल जो कार्ल्स लिनियस हैं उन्होंने अलग अलग टेक्सोनोमिक ग्रुप्स बना दिए थे। ये ग्रुप्स हैं ये वाले, हम ऐसे जाते हैं इन ग्रुप्स के अंदर ऊपर से नीचे। सबसे पहले तो हमने प्लांट्स और एनिमल्स का ग्रुप बनाया था, राइट। फिर हमने देखा कि कुछ प्लांट्स जो हैं वो ग्रीन कलर के हैं और कुछ प्लांट्स जो हैं वो थोड़े अलग कलर के हैं, तो हमने उनको और ज़्यादा डिवाइड कर दिया। फिर हमने देखा कुछ प्लांट्स ना अर्थ के लेवल पर ही ख़त्म हो जाते हैं, उनकी स्टेम ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो हम और ज़्यादा उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम इसको याद करेंगे। सबसे बड़ा जो ग्रुप हमें कॉमनली जो देखने को मिल जाता है वो हो जाएगा किंगडम, कि फटाफट इसको किंगडम में डालो। अभी आपने देखा ना Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. तो आप, अगर मैं आपको कोई एनिमल दे दूं और आपसे पूछूं कि वो कौन सा किंगडम है, पांच में से जल्दी से चूज करके बताओ, तो आप मुझे बता दोगे कि मैम ये तो एनिमेलिया किंगडम में ही जाएगा ऑफकोर्स। अगर हम लायन की बात करें तो वो ऑफकोर्स एनिमल किंगडम में जाएगा, देख के ही आपको पता चल रहा है। तो वो सबसे पहला ग्रुप आ गया हमारा किंगडम। उसके बाद और ज़्यादा अगर हम स्पेसिफिक देखें तो आता है फाइलम, फिर आता है क्लास, फिर आता है ऑर्डर। हम और ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर घुसते जा रहे हैं और देखते जा रहे हैं कि कौन कितना सिमिलर है। फिर हमने देखा फैमिली और लास्ट में जिनस और स्पीशीज़। यहाँ पे स्पीशीज़ का मतलब पता होना बहुत ज़रूरी है। एक स्पीशीज़ किसको बोल देते हैं? जो बिल्कुल सेम ऑर्गेनिजम्स होने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल लायन एक स्पीशीज़ है, कैट भी एक स्पीशीज़ है, टाइगर्स भी एक स्पीशीज़ है, जेब्रास भी एक स्पीशीज़ है, ह्यूमन बींग्स भी एक स्पीशीज़ है। स्पीशीज़ की डेफिनेशन science के अकॉर्डिंग क्या होने वाली है? वो ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप जो आपस में रिप्रोड्यूस कर सके, जो रिप्रोडक्शन की कैपेबिलिटी आपस में रखे, that is a particular species, right. So species सबसे हमारा लास्ट वाला डिवीजन आता है कि हमने सारे कैरेक्टर्स उठा के देख लिया, अब ये सारे कैरेक्टर्स इनके अंदर मिलते हैं तो वो हो गई स्पीशीज। जिनस का मतलब भी मैं आपको बता देती हूँ कि स्पीशीज के अंदर कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा सेम होने वाले हैं, है ना। ह्यूमन बींग्स के अंदर सारे कैरेक्टर्स सेम होंगे, सब एक ही तरीके से खाना खाते हैं, सबके अंदर सारे लाइफ प्रोसेसेस सेम तरीके से हो रहे हैं, सबके अंदर सेम स्केलेटल सिस्टम होगा, सारे ऑर्गन्स हमें देखने को मिलेंगे, डिफरेंसेस तो नहीं है। बट वहीं पे अगर हम ह्यूमन बॉडी को कंपेयर करें किसी और एनिमल से, लेट्स से अगर हम जिराफ से कंपेयर करें तो नेक के डिफरेंसेस, बॉडी ऑर्गन्स के डिफरेंसेस हमें देखने को मिल जाएंगे। अब जिनस का मतलब क्या होता है? सिमिलैरिटीज होंगी बट स्पीशीज से कम सिमिलर होने वाले हैं। For example we human beings are very closely related to chimpanzees और मंकीज, है ना। आ, हमारे एंसेस्टर्स जो थे वो सेम थे, चिंपैंजीज के और ह्यूमन बींग्स के एंसेस्टर्स सेम थे, पूर्वज जो थे, तो हम उन्हीं से इवॉल्व होकर आए हैं। हमारे बहुत सारे कैरेक्टर्स चिंपैंजीज से मैच करते हैं, तो अब सिमिलैरिटीज तो हैं बट थोड़े से डिफरेंसेस भी देखने को मिलते हैं, तो वो कहीं ना कहीं जिनस के अंदर आ जाएगा। फिर थोड़ा और कम सिमिलैरिटीज को देखेंगे तो फैमिली के अंदर आ जाएगा। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा, अगर नहीं भी हुआ तो चैप्टर के एंड में हो जाएगा। ये जो हमने किया है यहाँ पर, ये एग्जाम्पल लिया है ह्यूमन बींग्स का।
ह्यूमन बीइंग्स कौन से किंगडम में आएंगे भाई? ऑफ कोर्स एनिमेलिया किंगडम में आएंगे। कॉर्डाटा, ये आपको आगे जब हम एनिमेलिया पढ़ेंगे तो पता चलेगा कॉर्डाटा का मतलब क्या होता है। हमारा ऑर्डर क्या होने वाला है? मैमेलिया, हम मैमल्स हैं ना। देन प्राइमेट्स, देन होमिनेरिया, ये टर्म्स अभी आपको समझ नहीं आ रही होंगी, हम अभी क्लियर करेंगे। एंड देन हमारी जो स्पीशीज होने वाली है वो कौन सी होने वाली है? होमो सेपियंस। हमारी स्पीशीज होगी यहाँ पर होमो सेपियंस, ठीक है। So next we have to study there is a system of classification. ये सिस्टम क्या कहता है एक्चुअली, ये भी कार्ल लीनियस ने दिया था, काफ़ी काम किया है इन्होंने क्लासिफिकेशन में। क्लासिफिकेशन पॉसिबल ही नहीं होती अगर कार्ल्स आकर अपना दिमाग नहीं लगाते तो। अब एक नेम होता है जो हर एक स्पीशीज को दिया गया है, हर एक स्पीशीज का एक साइंटिफिक नेम दिया गया है। ये साइंटिफिक नेम यानी कि हम बोल सकते हैं science की लैंग्वेज में एक नेम है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं किसी भी ऑर्गेनिज्म की, उसका हर देश में सेम नाम तो नहीं होगा। अगर हम डॉग्स की ही बात करें या फिर हम, अ, मैंगो की बात करें या भिंडी अगर हम सब्जी की बात करें तो उनका जो नाम है वो लोकली अलग-अलग हो जाता है। अब ज़रूरी थोड़ी है इंडिया के साइंटिस्ट और चाइना के साइंटिस्ट भिंडी को सेम नाम से बुलाए। तो एक साइंटिफिक नेम होता है जो साइंटिस्ट अपनी लैंग्वेज में यूज़ करते हैं, and we being science children हम भी तो उसी लैंग्वेज में बात करेंगे, राइट। तो एक science का नाम दिया गया है बेसिकली जिसको साइंटिफिक नेम बोलते हैं, ताकि ये जो कंफ्यूजन होती कि क्या नाम कौन से देश से आया है, कौन से एरिया से आया है, वो ख़त्म हो सके। अब साइंटिफिक नेम है, वो नेम के कुछ रूल्स हैं जो हमें भी पढ़ने हैं कि किस तरीके से हम उस नेम को लिखेंगे। और ये नेम आपको हायर क्लासेस में कुछ ऑर्गेनिजम्स की याद भी करने पड़ सकते हैं, कुछ बेसिक नाम हम इस चैप्टर के अंदर भी करेंगे। देखो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जेनस के नाम से। इससे पहले आपने देखा था ना, जब हम नाम लिख रहे होते हैं किसी ऑर्गेनिज्म का तब हम इन दो चीज़ों को यूज़ करते हैं बस, जेनस और स्पीशीज। तो हम जेनस जब लिख रहे होंगे उस ऑर्गेनिज्म का, that will always start with capital letter. ये ह्यूमन बींग्स का साइंटिफिक नेम है होमो सेपियंस। ह्यूमन बींग्स को science में क्या बोलेंगे? होमो सेपियंस। अब ये होमो जेनस नेम हो गया, एंड जैसे कि रूल कहता है कि इसका स्टार्टिंग जो लेटर होगा वो कैपिटल लेटर होगा, तो इसीलिए हमने एच को कैपिटल लिखा है। उसके बाद स्पीशीज नेम हमेशा स्मॉल लेटर से स्टार्ट होने वाला है, तो सेपियंस यहाँ पर स्पीशीज नेम है और आप देख सकते हो एस हमने छोटा ही बनाया है। यानी कि अगर आप इसको ऐसे लिख दोगे ह्यूमन, स्पीशीज। तो ये कंप्लीटली गलत है, ऐसे नहीं लिखा जाता साइंटिफिक नेम। तो जब साइंटिफिक नेम लिख रहे हैं तो जिनस का नाम पहले कैपिटल लेटर, स्पीशीज का नाम स्मॉल लेटर से शुरू होगा। यूज इटैलिक्स। आप जब भी अपने नोट्स को या इन नेम्स को प्रिंट आउट करा रहे हो तो आप उसमें एक फॉन्ट लगाते हो इटैलिक्स वाला, ये एक रूल है, तभी देखो ये इटैलिक्स में लिखा हुआ है यहाँ पर। उसके बाद है हैंड राइटिंग। जब रिटर्न में हम लिख रहे होते हैं तो हमें एक्सक्यूज मिल जाता है कि जो भी हैंड राइटिंग है हम उसके अकॉर्डिंग लिखें, but it will be described by the person जिसने स्पीशीज का नाम दिया। फॉर एग्जाम्पल लीनियस ने ये नाम रखा था तो हमने उसका नाम भी आगे रखा है और स्लैश लगा के ईयर भी लिखा है, ठीक है। सो, uh, दैट्स इट। ये रूल्स आपको बेसिक वाले फॉलो करने होंगे। आप अपनी बुक में भी देखेंगे जो कर्सिव में नेम लिखा हुआ होगा वो साइंटिफिक नेम होगा एक्चुअली स्पीशीज का, इसलिए ऐसे लिखा होगा। तो मेन रूल जो आपको याद करना है, कैपिटल लेटर जिनस, uh, होने वाला है और स्मॉल लेटर से किसकी स्टार्टिंग होगी, स्पीशीज की स्टार्टिंग होगी। स्पीशीज की डेफिनेशन NCERT वाली क्या कहती है, a group of species is a group of living organism which can reproduce among themselves, जो आपस में रिप्रोडक्शन कर सके, अ, उसको स्पीशीज बोलते हैं। स्पीशीज की डेफिनेशन आपको याद करनी है। This was all about binomial system of classification. जब हम नामकरण कर रहे हैं, नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं कि कौन से ऑर्गेनिज्म का नाम हमें किस तरीके से लिखना है, आपको जिनस का नाम याद होना चाहिए, स्पीशीज का नाम याद होना चाहिए। अभी हम थोड़ा बेसिक लेवल पर ही पढ़ेंगे, सीनियर क्लासेस में हमें साइंटिफिक नेम्स लर्न करने होते हैं। Coming to next, we are starting with the kingdoms now. Remember 5 kingdom classification R H Whittaker ने दिया था, तो क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, क्लास 4, क्लास 5, ऐसे समझने की कोशिश करना। तो सबसे पहला जो किंगडम हमें पढ़ना है वो है मोनेरा किंगडम। तो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, मोनेरा किंगडम के अंदर ना छोटे बैक्टीरिया वाले ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं, बैक्टीरिया जैसे, यानी कि माइक्रोस्कोपिक, कोई बड़ा ऑर्गेनिज्म इस कैटेगरी के अंदर आता ही नहीं है। तो सबसे पहले किंगडम मोनेरा। अब उसमें भी इतनी वेराइटीज़ है ना बैक्टीरियाज की, तो हमें स्टडी करना है कि किस तरीके के बैक्टीरियाज इसके अंदर आते हैं। सबसे पहले तो आते हैं यूनिसेल्यूलर। हम हमेशा बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, ठीक है। बेसिक लेवल होगा मतलब छोटे लेवल वाले ऑर्गेनिजम्स इसके अंदर आ जाएंगे। तो मैंने अभी क्या बोला, यूनिसेल्यूलर यानी कि एक सेल से बने हुए सबसे पहले किंगडम में हमने डाल दिए। सिंपल होंगे ये काफी। यूनिसेल्यूलर प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स रिमेंबर हमने इसी के बेस पर डिवीजन किया था, यानी कि इसके अंदर जो ऑर्गेनिजम्स आने वाले हैं वो काफी सिंपल हैं, एक सेल से बने हुए होंगे और इनके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो प्रिमिटिव होगा, तभी क्या नाम दिया है, प्रोकैरियोट नाम दिया है। उसके बाद है they lack a true nucleus. इसका क्या रीजन है, प्रोकैरियोट है तो ऑफकोर्स पूरा न्यूक्लियस तो कैसे ही होगा, तो न्यूक्लियस नहीं होता ऐसे ऑर्गेनिज्म जो एक सेल से बने हुए हैं, अच्छा सा न्यूक्लियस नहीं है इनके अंदर। ऑल्सो ज़रूरी नहीं है हर एक के अंदर सेल वॉल भी हो, बहुत पुराने टाइप के बैक्टीरियाज इसके अंदर आ जाते हैं।
They may be heterotrophic और ऑटोट्रॉफिक, यानी कि कुछ हो सकते हैं जो अपना खाना खुद बनाएं और कुछ हो सकते हैं जो दूसरों पर अपना खाना, दूसरों पर डिपेंड करें अपने खाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल दीज बैक्टीरियाज, ठीक है। फीचर्स फिर से रिवाइज कर लेते हैं मोनेरा के। एक सेल वाले होंगे, प्रोकैरियोटिक। देखो सबसे सिंपल डिवीजन वाले हमने पहले ग्रुप में डाले हुए हैं, पहले किंगडम क्लासिफिकेशन जो करी है मोनेरा वाली। यूनिसेल्यूलर है, प्रोकैरियोटिक है, अच्छे से न्यूक्लियस नहीं है इनके अंदर, सेल वॉल ज़रूरी नहीं है सबके अंदर हो, ये ज़्यादा फैंसी ऑर्गेनिजम्स नहीं है, बहुत ही सिंपल वाले होंगे। कुछ ऑटोट्रॉफिक भी हो सकते हैं, कुछ हेट्रोट्रॉफिक भी हो सकते हैं। बैक्टीरिया मैंने आपको बताया। उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो इसका है दैट इज साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया का एक और नेम होता है that is blue green algae. Blue green algae common name है ये इसका। मैंने आपको बताया ना एक साइंटिफिक नेम होगा और एक हमारी लैंग्वेज में नॉर्मल नेम होने वाला है। तो एक इसका नाम हो गया ब्लू ग्रीन एल्गी और साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं इसको। ये है साइनोबैक्टीरिया, इसका नाम ब्लू ग्रीन इसीलिए रखा गया है इसके कलर की वजह से। अभी हमने इससे पहले पढ़ा था ना कि जो मोनेरा है उसके अंदर कुछ ऑर्गेनिजम्स ऑटोट्रॉफिक होंगे, कुछ हेट्रोट्रॉफिक होंगे। तो ये जो साइनोबैक्टीरिया है ये ऑटोट्रॉफिक है, यानी कि ये अपना खाना खुद बनाएगा। तो हो सकता है इसके अंदर क्या होने वाला है, क्लोरोफिल। क्लोरोफिल होगा तो ये अपना खाना खुद बनाने का। उसके बाद है एनाबीना, ये हो गया। ये कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक है, है तो ये भी ऑटोट्रॉफिक, अपना खाना खुद बनाएगा, बट ये क्लोरोफिल की जगह कुछ केमिकल्स को यूज करके अपना खाना खुद बनाता है। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि these are examples of autotrophic mode of nutrition, अपना खाना खुद बना रहे हैं। तो let me revise for you quickly. Monera कैसे ऑर्गेनिजम्स हैं, एक सेल से बने हुए, प्रोकैरियोटिक, ऐसे ही डीएनए पड़ा हुआ है, कोई मेम्ब्रेन नहीं है उसके आसपास। इनके पूरे सेल की भी सेल वॉल कभी होगी, एग्जिस्ट कर रही होगी, और कुछ ऑर्गेनिजम्स में एग्जिस्ट नहीं कर रही होगी। हेट्रोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक कुछ ऑर्गेनिजम्स का कैसा भी मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो सकता है। जो हमने एग्जाम्पल्स याद करने हैं NCERT वाले, साइनोबैक्टीरिया, एनाबीना, नॉस्टॉक, ये मोनेरा के अंदर आते हैं और इनके अंदर भी ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो रहा होगा। Let's come to another classification. Carl Woese नाम के साइंटिस्ट आए थे 1977 में। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने और ज़्यादा मोनेरा के ऑर्गेनिजम्स को स्टडी किया एंड then he realise कि इसके अंदर दो ग्रुप्स और बन सकते हैं। तो ऐसे मान लो कि क्लास वन हो गई हमारी मोनेरा, उसके अंदर के बच्चे कैसे थे, सारे खुद खाना बना रहे थे and they all were unicellular, एक सेल से बने हुए थे, प्रोकैरियोटिक, सबके पास अच्छा सा न्यूक्लियस नहीं था।
And then Carl Woese realise कि कुछ उसमें से ऐसे भी हैं जो आर्की बैक्टीरिया हैं, यानी कि बहुत पुराने हैं वो, एंड कुछ ऐसे हैं जो यू बैक्टीरिया हैं। आर्केई मतलब पुराने बैक्टीरियाज किस टाइम से एग्जिस्ट कर रहे हैं हमारी अर्थ पे, जब हमारी अर्थ पे ना इस तरीके का एटमॉस्फेयर भी नहीं था, कुछ ऐसी गैसेस, पूरा एनवायरनमेंट ही इनफैक्ट नहीं था, उस टाइम के बैक्टीरियाज भी देखने को मिले। तो वो हो गई आर्केई बैक्टीरिया वाला ग्रुप, और जब बाद में इवॉल्व होकर आए वो हो गए यू बैक्टीरिया वाला ग्रुप। तो ये जो आर्केई बैक्टीरिया थे, आर्केई का मतलब है एंशिएंट, ये पुराने टाइम के बैक्टीरियाज हैं, ठीक है। एंड ये उस टाइम पे एग्जिस्ट कर रहे थे जब हमारी अर्थ पे कंप्लीट एनवायरनमेंट भी नहीं था। ये जो अपना खाना बनाते थे सनलाइट को यूज़ करके, फोटोसिंथेसिस कर लेते थे कुछ archaea bacteria, they were actually using metabolic activities. Metabolic activities इनके अंदर क्या-क्या हो रही थी उस टाइम पे ना प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये उस टाइम की बात हो रही है जब प्रॉपर, अ, गैसेस ही नहीं थी हमारी अर्थ के ऊपर। तो ये हाइड्रोजन सल्फाइड, मीथेन, अमोनिया ऐसे गैसेस के ऊपर सर्वाइव कर रहे थे और फिर प्रोटीन्स और अमीनो एसिड्स की फॉर्म में अपना खाना बना रहे थे। तो इसीलिए बहुत स्पेशल कैटेगरी हो गई है आर्केई बैक्टीरिया, पुराने ज़माने के बैक्टीरिया ऐसे याद रखना। और ये जो अपना खाना बनाते थे ये फो-, कुछ फोटोसिंथेसिस कर लेते थे और कुछ इन गैसेस को यूज़ करके अपने खाने को, अ, प्रोड्यूस करते थे। उसके बाद इसके भी तीन ग्रुप्स बन गए। पहला ग्रुप बना मिथेनोजेंस, दूसरा बना थर्मोएसिडोफाइल्स और तीसरा बना हेलोफाइल्स। जब नेम्स रखे जाते हैं ना किसी चीज़ के तो उनके कैरेक्टर्स से ही रिलेटेड उनके नाम रखे जाते हैं। अब जैसे इसका नाम है मिथेनोजेंस, तो बिल्कुल नहीं घबराना इतने सारे ग्रुप्स देखकर, ये आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। These are producers of methane. What are these? ये मीथेन गैस के प्रोड्यूसर्स थे, इसीलिए इनका नाम क्या रख दिया, मिथेनोजेंस। थर्मोएसिडोफाइल्स, ये वो ऑर्गेनिजम्स थे जो हीट और एसिड वाले एनवायरनमेंट के अंदर देखने को मिलते थे। और एक और बात पता है क्या है मिथेनोजेंस की, ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बेचारे मर ही जाते। Methanogens can not survive in the presence of oxygen. तो ये हमें बहुत डीप लेयर्स में जाकर मिलते थे जहां पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती। मिथेनोजेंस के दो फीचर्स याद हुए, मीथेन बनाते थे और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो मर ही जाते थे। थर्मोएसिडोफाइल्स वो वाले ग्रुप थे जो थर्मो मीन्स हीट, जो हीट वाले एनवायरनमेंट में, एसिड वाले एनवायरनमेंट में देखने को मिलते थे, वहां पर भी सर्वाइव कर लेते थे। एंड देन लास्ट ग्रुप था हेलोफाइल्स का, ये हमें सॉल्टी एनवायरनमेंट में देखने को मिलते थे, ठीक है। तो तीन ग्रुप्स बन गए आर्की बैक्टीरिया के, ये तीनों ही पुराने, अ, जमाने वाले बैक्टीरियाज हो गए। प्रोड्यूसर्स ऑफ मीथेन, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में मरने वाले मिथेनोजेंस, हीट और एसिड वाले एनवायरनमेंट में मिलने वाले थर्मोएसिडोफाइल्स और जो सॉल्टी एनवायरनमेंट में देखने को मिलते थे वो हो गए हेलोफाइल्स। तो आर्केई बैक्टीरिया सिर्फ इतना ही था, एंशिएंट बैक्टीरिया। अब जो दूसरा ग्रुप कार्ल वोज ने बनाया था वो था यू बैक्टीरिया का। एक चीज जो आपको याद रखनी है यहाँ पर, सबसे पहले हमने जो डिवीजन बनाया था प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक वाला, वो न्यूक्लियस के अकॉर्डिंग था। कुछ न्यूक्लियस होते हैं जो अच्छे से डेवलप्ड नहीं होते, तो वो प्रोकैरियोटिक की कैटेगरी में डाल दिए थे। कुछ न्यूक्लियस होते हैं जो बहुत अच्छे से डेवलप्ड होते हैं, अच्छी सी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी, डीएनए बहुत प्रोटेक्शन के साथ सेल के अंदर होगा, तो वो हो गए यूकैरियोटिक सेल्स। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ये यूकैरियोटिक नहीं है, ये यू बैक्टीरिया है। यू वर्ड का मतलब तो नया ही होगा, ये प्रोकैरियोटिक सेल्स ही हैं, इनके अंदर न्यूक्लियस कैसा होगा, प्रोकैरियोटिक ही होगा, but still we have put, uh, them in the category of eubacteria. Reason being archaebacteria जैसा ग्रुप हमें मिल गया था, तो हमें इसके और इसके बीच में डिफरेंसेस डालने थे। बहुत सारे बैक्टीरियाज आ गए, मोनेरा के अंदर डाल दिए, सारे यूनिसेल्यूलर थे। फिर हमने देखा कि कईयों के पास तो सेल वॉल और स्ट्रक्चर इतना पुराना है, आर्केई बैक्टीरिया बन गया। फिर हमने कईयों में देखा कि इनसे डेवलप्ड वाले कुछ बैक्टीरियाज भी हमें दिख रहे हैं, इससे बेटर है, इनसे एडवांस्ड लेवल पर है, तो हमने उसका ग्रुप बना दिया यू बैक्टीरिया। तो इसके अंदर प्रोकैरियोटिक सेल्स ही होंगे, बट वो प्रोकैरियोटिक सेल्स जिनकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर सेल वॉल भी हमें कभी-कभी देखने को मिल रही होगी, एंड इनका जो डीएनए होगा उसके साथ एक और डीएनए प्रेजेंट होगा, एक और सर्कुलर डीएनए इसके अंदर प्रेजेंट होगा। तो इसके कुछ फीचर्स देखने को मिले और इसको अलग से एक ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। Next we have to study kingdom Protista. Monera हम खत्म कर चुके हैं, हमने देख लिया उसके क्या-क्या फीचर्स थे, फिर कार्ल वोज ने उसको भी आगे डिवाइड कर दिया था, that is completed. Kingdom Protista के अंदर अब जो ऑर्गेनिजम्स आने वाले हैं, ध्यान रखना हम क्लास ऊपर ऊपर चलते जा रहे हैं। क्लास वन हमने पढ़ लिया, छोटे बच्चे होंगे। क्लास टू के अंदर देखो कैसा होने वाला है। दीज कंटेन यूनिसेल्यूलर, इसके अंदर भी ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं अभी यूनिसेल्यूलर ही हैं, जो फीचर क्लास वन यानी कि मोनेरा में भी एग्जिस्ट कर रहा था। उसके बाद ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं। प्रोकैरियोटिक रिमेंबर मोनेरा के अंदर थे, न्यूक्लियस पुराना टाइप का था यानी कि अच्छे से डेवलप्ड नहीं था। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स प्रोटिस्टा के अंदर आने शुरू होते हैं, सेकेंड क्लास के अंदर आने शुरू होते हैं। They exhibit heterotrophic mode of nutrition, ये दूसरों पर डिपेंड करेंगे अपने खाने के लिए। इसके एग्जाम्पल्स आपने सुने भी हुए होंगे अभी तक, अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं। Now the special feature of the students of class two, या फिर हम बोले प्रोटिस्टा, इनके अंदर ना लोकोमोशन के लिए कुछ हमें स्पेशल स्ट्रक्चर्स देखने को मिले जिनको हम अपेंडेजेस बोल देते हैं। क्या था, अमीबा के अंदर हमें देखने को मिला स्यूडोपोडिया।
ठीक है। सिलिया, सिलिया क्या होता है? छोटे हेयर जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं। ये जो पैरामीशियम आपको दिख रहा है ना यहाँ पर, इसकी बॉडी के बाहर आपको ऐसे छोटे-छोटे सेल्स देखने को मिलेंगे, ऐसे स्ट्रक्चर्स, सेल्स नहीं, ऐसे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे जो इसको मूव कराने में हेल्प कराते हैं। तो ये एक स्पेशल फीचर ऐड हुआ जो मोनेरा के किसी ऑर्गेनिज्म में नहीं था, बट प्रोटिस्टा में हमें देखने को मिला जो इस ग्रुप के थे। So they will have special appendages movement के लिए, जैसे कि उनका नाम हो सकता है स्यूडोपोडिया या फिर सिलिया जिसका एग्जाम्पल है पैरामीशियम, या फिर एक और ऑर्गेनिज्म मैंने आपको बताया था ना युगलीना, उसके अंदर भी हमें इस तरीके से एक फ्लैजिला देखने को मिलता है, ठीक है, इस तरीके से। तो वो फ्लैजिला मोशन में हेल्प करेगा, ये सिलिया भी इसके मोशन में हेल्प करेगा। अमीबा के आसपास साइटोप्लाज्म, ये जो आपके इसके हैंड्स दिख रहे हैं ना, दीज आर एक्चुअली स्यूडोपोडिया जो इसको खाना को अंदर लेके जाने में हेल्प करता है। इसके आसपास कोई इसका शिकार आ जाता है ना, तो ये अपने स्यूडोपोडिया को ऐसे एक्सटेंड करता है और खाने को अपने अंदर ले लेता है। तो ये स्पेशल अपेंडेजेस हमें कौन से किंगडम में देखने को मिले? प्रोटिस्टा के अंदर। Now one more feature about this, ये कभी-कभी ऑर्गेनिजम्स हमें अकेले देखने को मिलते हैं, जिसके लिए टर्म आती है सॉलिटरी। ये भी एक क्लासिफिकेशन का डिवीजन बन गया था। जैसे हमें, अ, देखना है कि कुछ ऑर्गेनिजम्स तो हमेशा ग्रुप में एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे दे आर कॉलोनियल, और कुछ ऑर्गेनिज्म अगर अकेला एग्जिस्ट कर रहा है तो दे आर सॉलिटरी। तो कुछ इसमें ऐसे होंगे जो हमें अकेले दिखेंगे सॉलिटरी, और कुछ होंगे कॉलोनियल यानी कि कॉलोनीज ग्रुप्स में एग्जिस्ट कर रहे होंगे, but they are mostly aquatic. Protista के यानी कि क्लास 2 के सारे ऑर्गेनिजम्स हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं? पानी में रहते हैं मोस्टली एक्वेटिक। तो फटाफट से फीचर्स रिवाइज करो, ये साथ साथ जितना रिवाइज करते जाओगे उतने अच्छे से चैप्टर लर्न होता जाएगा। यूनिसेल्यूलर है, यूकैरियोटिक है, मोनेरा से कंपेयर करें तो उसके अंदर सारे प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स थे। अगर हम न्यूट्रिशन की बात करें तो हेट्रोट्रॉफिक दिखाते हैं, जबकि अगर हम मोनेरा के अंदर देखें तो मोस्टली हमें ऑटोट्रॉफिक देखने को मिल गया था। देन इसके स्पेशल फीचर क्या होने वाला है? They have a special, uh, appendages like structure for movement, जैसे कि सिलिया, फ्लैजिला एंड स्यूडोपोडिया। उसके बाद दे कुड बी सॉलिटरी और कॉलोनियल। एग्जाम्पल्स अमीबा, पैरामीशियम, और ये जो मैंने बना दिया है ना यहाँ पर इनकम्प्लीट सा, दैट इज यूग्लीना। स्पेलिंग क्या होती है इसकी? E U G L E N A, Euglena, ठीक है। So next kingdom is fungi. क्या बोलेंगे इसको? फंगी। कुछ बच्चे फंजी बोलते हैं, तो the right pronunciation is fungi. ये थर्ड क्लास में आ गए हम, ऐसे याद करना इसको। They are multi cellular. Monera unicellular थे क्लास 1 के बच्चे, क्लास 2 के बच्चे भी यूनिसेल्यूलर ही चल रहे थे। जैसे ही हम किंगडम फंगी पे आए यानी कि क्लास 3 में आए तो हमें कैसे बच्चे दिखे? मल्टी सेल्यूलर, ठीक है। And eukaryotic of course, prokaryotic तो फर्स्ट क्लास में ही थे। इनका न्यूक्लियस कैसा होगा? नए टाइप का होगा। They exhibit saprophytic mode of nutrition, ये तो नया आ गया। सैप्रोफिटिक, रिमेंबर मैंने आपको बताया था जो डेड ऑर्गेनिजम्स पर सर्वाइव करें।
ये नहीं होते ना अगर हमारे एनवायरनमेंट के अंदर, तो जितने भी वेस्ट सब्सटेंसेस हैं, यानी कि डेड प्लांट्स, लीव्स, एनिमल्स की डेड बॉडीज जो होंगी वो ऐसे ही हमारे एनवायरनमेंट में पड़ी रहती। इनकी वजह से थैंक्स टू फंगी कि ये जो हमारे एनवायरनमेंट के क्लीनिंग की तरह काम करते हैं, क्लीनर्स की तरह काम करते हैं, एनवायरनमेंट में सारे जो डेड ऑर्गेनिजम्स हैं उनको क्लीन कर देते हैं। इसके अंदर जो ऑर्गेनिजम्स हैं इनके नाम देखो, म्यूकर, राइजोपस, पेनिसिलियम। ब्रेड जो होती है वो काफ़ी टाइम तक रख दो तो उसके ऊपर ग्रीन कलर के आपको स्पोर्स जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, वो एक तरीके की फंगस ही है, ठीक है। और अगर आपने देखा हो पेनिसिलिन, पेनिसिलिन के बारे में सुना होगा, पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है, ये एंटीबायोटिक पेन किलर में डाली जाती है, वो इसी फंगस से आई है, यानी कि हमारे कुछ एंटीबायोटिक्स हैं जिनके अंदर फंगस यूज होती है। कुछ फंगस ऐसी भी होती है जो हमारी स्किन के ऊपर रैशेज या रिंग वॉर्म्स ऐसी प्रॉब्लम कर देते हैं। कुछ फंगस प्लांट्स के अंदर और एनिमल्स के अंदर अलग-अलग डिसीजेस कर रही है। तो नाउ मैं आपको एग्जाम्पल्स इसलिए दे रही हूँ ताकि आप समझ सको कि कितनी सारी वेराइटी है इसके अंदर। ये एक बड़ा सा किंगडम है, इतनी सारी फंगस हमें देखने को मिली। कुछ अच्छी फंगस जो दवाइयाँ बनाने के काम आ रही है, कुछ ऐसी फंगस है जो स्किन प्रॉब्लम्स कर रही है, कुछ ऐसी, अ, फंगस भी है जो प्लांट्स को बीमार कर रही है। So these are different varieties जो हमें पढ़नी है। बट कॉमन फीचर्स इन सब के अंदर क्या होंगे कि ये मोस्टली मल्टी सेल्यूलर है, उसके बाद यूकैरियोटिक है, दूसरा सैप्रोफाइट मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि डेड ऑर्गेनिजम्स पे ज़्यादातर फंगस हमें देखने को मिलती है। म्यूकर, ये डायग्राम जो आपको दिख रहा है, म्यूकर भी कुछ ऐसा ही दिखता है, राइजोपस हो गया, and this one is Penicillium. These are called decomposers. Decomposers जो अभी मैं आपको बता रही थी, डीकम्पोज कर देते हैं प्लांट्स और एनिमल्स को, मिट्टी में मिला देते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक करके, वही डेफिनेशन होती है डीकम्पोजर्स की। और देखते हैं किंगडम फंगस के बारे में हमें क्या पढ़ना है। कुछ फंगस, जैसे कि आपको पता है कि इतनी सारी टाइप्स की फंगस होने वाली है, तो कुछ फंगस जैसे कि पक्सीनिया और एल्बुगो आर पैरासाइट्स, कुछ पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी शो कर रही हैं, यानी कि एक होस्ट बॉडी के ऊपर जाकर सर्वाइव करने वाली हैं, जैसे कि पक्सीनिया और एल्ब्यूगो। नाउ फंगस जो है उनके अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, अगर हम उनकी बॉडी को पढ़ना चाहते हैं तो हमें देखने को मिला they are filamentous. Filamentous word का मतलब होता है फाइबर्स जैसा। अगर मैं, अ, राइजोपस का डायग्राम यहाँ पर बनाने की कोशिश करूँ तो हमें जो ऐसे लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स दिखते हैं ना, वो थ्रेड जैसे होते हैं। बहुत सारे छोटे छोटे थ्रेड्स ना आपस में मिलकर स्ट्रक्चर बना रहे होते हैं। सिर्फ ये थ्रेड वाला स्ट्रक्चर होगा। हर टाइप की फंगस का थ्रेड जैसा स्ट्रक्चर होता है। कुछ ऐसा नहीं है कि राइजोपस अलग दिखेगा, पेनिसिलियम अलग दिखेगा। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है कि सारे किससे बने हुए हैं, फाइबर्स से मिलकर बने हुए हैं। इसीलिए टर्म क्या दे दी हमने यहाँ पर, दे आर मोस्टली फिलामेंटस।
फाइब्रस है सारे। The body of a fungus is called mycelium and is composed of thread like structures called hyphae. Now understand this, ये माइसीलियम और हाइफे क्या है? ये जो थ्रेड्स है ना, इनको हम माइसीलियम बोल सकते हैं, ओके? एंड जब इनका स्ट्रक्चर्स एक साथ कंबाइन हो जाते हैं, यानी कि बहुत सारे थ्रेड आपस में मिल जाएंगे, तब वो क्या कहलाएगा? माइसीलियम कहलाएगा। और उसके नेटवर्क को हम क्या बोल देते हैं? हाइफे बोल देते हैं। तो आप थ्रेड से याद रखना कि मैंने आपको बताया है फंगी जो है वो फिलामेंट से मिलकर बना हुआ होता है, यानी कि रेशे धागे आपस में मिलकर एक स्ट्रक्चर बना रहे हो ऐसा लगता है। ये कॉमन फीचर है सारी फंगस के अंदर जो हमें देखने को मिलती है। एग्जाम्पल्स और आपको देखने को मिल रहे होंगे। अच्छा, ये पक्सीनिया के एग्जाम्पल हो गए। एक्चुअली ये डिसीज कॉज कर रही हैं दोनों। ये पक्सीनिया भी क्या है? पैरासाइट। ये एल्ब्यूगो भी क्या है? पैरासाइट। तो ये दोनों ना डिसीज कॉज कर रही होंगी प्लांट्स के अंदर। जब प्लांट्स के अंदर पक्सीनिया एक पैरासाइट आकर बैठ जाता है ना, तो प्लांट बेचारा ऐसा दिखता है। नाउ दिस इज फंगस जो आपको इस पर ग्रो करती हुई दिखेगी। उसके बाद जो एल्ब्यूगो है, ये भी प्लांट जो है वो इन्फेक्टेड हो गया इस वाली फंगस से, एल्ब्यूगो से होने वाला डिसीज है। Now they have cell wall of course, and the cell wall is having a special compound known as chitin. Cellulose से बना हुआ होता है सेल वॉल मोस्ट प्लांट्स के अंदर। यहाँ पर एक अनदर कंपाउंड है जो सेल वॉल को बना रहा होगा, जिसका नाम है chitin. So the question can come कि ऐसा कौन सा किंगडम है जिसके ऑर्गेनिज्म के सेल वॉल के अंदर काइटिन होता है। सो, आपको तभी क्लिक करना चाहिए कि फंगस ऐसा, फंगी ऐसा किंगडम है, या फिर फंगस के अंदर जो सेल वॉल होती है वो मोस्टली काइटिन से बनी हुई होती है। सो दैट इज इट। यही कॉमन फीचर्स आपको इस किंगडम के अंदर पढ़ने थे और कुछ NCERT वाले एग्जाम्पल्स लर्न करने थे। चलिए अब आगे वाली क्लास पर चलते हैं। Next is okay, we have another feature known as another character और ऑर्गेनिज्म जिसको बोलते हैं लाइकन। ये थोड़ा सा स्पेशल है, ये किंगडम फंगी के अंदर ही आता है, बट इसके अंदर क्या स्पेशल है? इसके अंदर ना एल्गी भी इसके साथ ग्रो कर रही है। एक्चुअली आप ऐसे याद करो कि भाई बहन एक साथ रह रहे हैं और दोनों की हेल्प कर रहे हैं साथ रहने के अंदर। जो ब्लू ग्रीन एल्गी इसके साथ रह रही होगी ना, वो फंगस के साथ सिम्बायोसिस शो कर रही होगी, यानी कि एक दूसरे की हेल्प कर रहे होंगे। कैसे? देखो, जो फंगस है वो तो पानी और मिनरल लेकर आ जाती है एल्गी के लिए, और एल्गी फंगस के लिए खाना बना देती है। तो बेसिकली लाइकन के अंदर एल्गी एई और फंगस एक साथ रहने हैं, एक साथ रह रहे हैं और एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं। एल्गी को फंगस से क्या फायदा होता है कि फंगस ना इसको वाटर और मिनरल लाके दे देता है सर्वाइवल के लिए, अब एल्गी भी इसको बेनिफिट कर रहा है। Algae fungus, algae actually photosynthesis कर लेता है, अपना खाना खुद बना लेता है, तो एल्गी खाना बनाकर फंगस को दे देता है, तो it will give food to fungus. तो दोनों एक दूसरे को फायदा कर रहे हैं ना। जब ऐसा कुछ ऑर्गेनिज्म में हमें देखने को मिलता है, ऐसे रिलेशनशिप को बोलते हैं सिम्बायोसिस। दोनों ऑर्गेनिज्म को फायदा हो रहा हो। अगर हम पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें, ठीक है, तो उसमें हमें क्या देखने को मिला कि फंगस दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर रह रही है और दूसरे ऑर्गेनिज्म को हार्म हो रहा है इसमें। ये इससे खुश नहीं है, इसको कोई फायदा नहीं करेगा, ये ये साथ रह रहे हैं बट फंगस जो है वो उसको नुकसान कर रहा है, ठीक है। बट यहाँ पर सिम्बायोसिस के अंदर दोनों एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, दैट इज सिम्बायोसिस। तो आप याद करेंगे, इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, आपकी NCERT से ही है कि जो लाइकन होता है, ऐसा दिखता है ये लाइकन, हमें देखा भी होगा आपने, इनफैक्ट बहुत हार्ड स्ट्रक्चर होता है इसका, ये हमें रॉक्स पे, bark of the tree trunks यहाँ पर देखने को मिलता है, जहाँ पर बहुत बारिश वगैरह होती है ऐसी जगह पर देखने को मिलता है। Also let me tell you one thing, lichen जो है वो पॉल्यूटेड एरिया में ग्रो नहीं करती, तो हमारे आसपास के जो पॉल्यूटेड एरिया में अरावली हिल्स होंगे वहाँ पर हमें लाइकन नहीं देखने को मिलती है। बट जब हम you know पहाड़ों पर जाते हैं नॉर्थ की साइड, वहाँ पर हमें बहुत सारे लाइकन देखने को मिलता है क्योंकि वहाँ पर पॉल्यूशन लेवल कम है, तो बहुत ईजिली हमें लाइकन देखने को मिल जाती है। नाउ दिस शो सिम्बायोसिस, ये भी किंगडम फंगी के अंदर आती है। इसके बाद हमें पढ़ना है किंगडम प्लांटे, यानी कि हम अगली क्लास में जाते जा रहे हैं। अब प्लांटे के अंदर हम देखें तो इसके अंदर मल्टी सेल्यूलर आ गए हैं अब सारे ऑर्गेनिजम्स, यूकैरियोटिक ही होंगे, हम वापस थोड़े जाएंगे। हमने क्लास टू से ही कैसे ऑर्गेनिजम्स पढ़ने शुरू कर दिए थे, क्लास थ्री से ही यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हमने पढ़ने शुरू कर दिए थे। उसके बाद है सेल वॉल। सेल वॉल किससे बनी हुई होती है इनकी? सेल्यूलोज से। सेल वॉल भी एक फीचर होता है जिसके अकॉर्डिंग हम क्लासिफिकेशन करते हैं। अब किंगडम फंगी में देखा ना हमने कि सेल वॉल जो है वो काइटिन से बनी हुई है, प्लांटे के अंदर सेल्यूलोज से बनी हुई है, ये आपको पहले से ही पता है। नाउ प्लांट्स तो अपना खाना खुद ही बनाने के लिए जाने जाते हैं, so they prepare their own food by photosynthesis. Next is kingdom Plantae की अलग अलग डिवीजन। अब इसको बहुत अच्छे से समझेंगे आप कि हम क्लास फोर में तो आ गए, बट इतनी वैरायटी है ना बच्चों की क्लास फोर में कि हम सबको एक क्लास में नहीं डाल सकते, बहुत अलग अलग लेवल्स हमें डिसाइड करने होंगे। तो आप इसको ऐसे करना कि क्लास फोर के हमने सेक्शंस बना दिए, एक होगा section A Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperms, Angiosperms. तो बेसिकली ऐसे याद करना कि क्योंकि बच्चे जैसे स्कूल में होता है, जो बहुत इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं उनको यूजुअली क्लास सेक्शन ए में डाल देते हैं, और जो बच्चे you know average होते हैं या फिर बिलो एवरेज होते हैं उनको सेक्शन बी में डालते हैं ताकि टीचर्स उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर सके। तो इसी तरीके से हमने भी सेक्शंस बना दिए इसके अंदर, प्लांटे के पांच सेक्शंस बना दिए, section A, section B, section C, section D and E.
Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperms and Angiosperms. अब इसको हम कैसे समझेंगे? तो ये जो सेक्शंस बने हैं ये किन फीचर्स को देखते हुए बने हैं? जब हम प्लांट्स के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में एक बड़ा सा पौधा आता है, उसकी एक स्टेम होगी, लीव्स होंगी, उसके ऊपर फ्लावर्स होंगे, फ्रूट्स होंगे, नीचे रूट्स होंगी। जो किंगडम प्लांटे के अंदर प्लांट्स डाले गए हैं they are different from each other, और उन्हीं डिफरेंसेस की वजह से हमें ये पाँच ग्रुप बनाने पड़ गए। हो सकता है आने वाले टाइम पे आगे डिस्कवरी होगी ना, तो इस क्लासिफिकेशन सिस्टम को भी चेंज किया जा सकता है और ज़्यादा हमें डीप स्टडी करनी होगी, देखना होगा डिफरेंसेस, और फिर हम उसके अकॉर्डिंग अलग-अलग क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। चलिए वो हमें नहीं पढ़ना, हम पहले ये देख लेते हैं। तो मैंने अभी आपको जैसे बताया, ज़रूरी नहीं है सारे प्लांट्स के पास बड़ी सी स्टेम, रूट्स, लीव्स, फ्लावर्स हो, तो हम छोटे लेवल से स्टार्ट करने वाले हैं। ये जो सबसे पहला आपके पास ग्रुप आया है ना, थैलोफाइटा, इसके बारे में पढ़ते हैं। थैलोफाइटा के अंदर आप जो बॉडी के पार्ट्स होंगे यानी कि लीव्स, स्टेम, रूट्स, फ्लावर्स, ये अच्छे से डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते। ये ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट्स हैं बिल्कुल ज़मीन के लेवल पर ही ख़त्म हो जाते हैं। हमें जैसे आपने सुना होगा हर्ब्स, शर्ब्स, ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना जो ज़मीन पर ही ख़त्म हो जाएँगे, तो कुछ ऐसे ही डिफरेंसेस इसमें होंगे। तो हमने जो पांच ये सेक्शंस बनाए थे इसमें भी कुछ हमने कैरेक्टर्स रखे थे जिसके अकॉर्डिंग हम डिफ्रेंशिएट करने वाले। सबसे पहले तो मैं आपको अभी एक्सप्लेन जो किया that is body parts, stem, roots, leaves, ये देखना है सबके अंदर अच्छे से स्टेम रूट नहीं है। उसके बाद जो दूसरा हमें डिवीजन देखना है that is presence of vascular bundles. तो जो हम पांच सेक्शन बनाएंगे उसमें हम देखेंगे कि क्या इनके अंदर वैस्कुलर बंडल्स हैं। वैस्कुलर बंडल यानी कि जाइलम और फ्लोएम, ये स्पेशल टिश्यू होते हैं जो एक फंक्शन कर रहे होंगे। जैसे जाइलम टिश्यू का काम होता है पानी को रूट से लेना और ऊपर ऊपर सारे प्लांट्स में पहुंचा देना, ठीक है। फ्लोएम का क्या फंक्शन होता है? फूड, जो फूड लीव्स बना रही हैं वो हर एक सेल तक जाना चाहिए, तो वो वाला फंक्शन फ्लोएम टिश्यू कर रहा होता है। हर एक ऑर्गेनिज्म के अंदर जो प्लांटेई किंगडम के अंदर आ रहा है सब में ये टिश्यूज प्रेजेंट नहीं है। हो सकता है उनके अंदर वाटर और फूड का कोई अलग तरीका हो, बट फिर भी हमने उनको प्लांटेई कैटेगरी में डाला हुआ है। तो ये एक तरीका हो गया डिसाइड करने का कि हम कौन से सेक्शन में उस ऑर्गेनिज्म को डालने वाले हैं। पहला था body parts, stem, root, leaves देखेंगे अच्छे से है या नहीं है, उसके अकॉर्डिंग सेक्शन में डालेंगे। दूसरा तरीका हो गया हमारे पास xylem and phloem, vascular bundles, ये किस तरीके से एग्जिस्ट कर रहे हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है that is reproduction, कि वो रिप्रोड्यूस कैसे कर रहे हैं। मोस्टली हमने तो यही सुना है ना कि प्लांट्स सीड्स की हेल्प से रिप्रोड्यूस करते हैं, बट आपको नहीं पता होगा कि हर एक प्लांट सीड नहीं बनाता, कुछ स्पोर्स नाम के स्ट्रक्चर्स भी बनाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर सकते हैं कि अगर स्पोर से रिप्रोडक्शन कर रहे हैं तो इस कैटेगरी में डाल दो, और सीड्स के अगर थ्रू रिप्रोडक्शन कर रहे हैं तो दूसरी कैटेगरी में डाल देंगे। तो ये भी एक तरीका होता है Either they are reproducing through seeds और स्पोर्स। जब सीड से रिप्रोड्यूस करते हैं तो ये तो आपने सीड्स देखे हैं हर एक फ्रूट के अंदर। जब हम स्पोर्स की बात कर रहे होते हैं तो इस तरीके से स्पोर्स हमें कुछ ऑर्गेनिज्म पर देखने को मिलते हैं, काफ़ी अलग होते हैं ये सीड से और इस तरीके से हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। नाउ अनदर थिंग कि रिप्रोडक्शन सीड से हो रही है या स्पोर से हो रही है, उसके बाद एक और क्लासिफिकेशन आ जाता है, फेनेरोगैमी और क्रिप्टोगैमी। अगर सीड के थ्रू कर रहे हैं ना तो उनको हम फेनेरोगैमी बोल देते हैं, और अगर स्पोर्स के थ्रू कर रहे हैं यानी कि ये वाले, इनको हम क्रिप्टोगैमी बोल देते हैं। जो स्पोर्स के थ्रू कर रहे होंगे क्रिप्टोगैमी ग्रुप, और अगर सीड्स के थ्रू कर रहे हैं तो फेनेरोगैमी। ठीक है, इसके बाद देखो आगे जो फेनेरोगैमी थे सीड्स वाले, इनके एम्ब्रियो के अंदर फूड स्टोर्ड होता है। अभी एम्ब्रियो कुछ भी नहीं है, ज़्यादा आपको डीप में नहीं पढ़ना। रिमेंबर सीड होता है, सीड से ही बाद में जाकर प्लांट बन जाता है एक। सो, अब इस सीड को न्यूट्रिशन कैसे मिलेगा? खाना तो लीव्स बनाती है, तो सीड अपने अंदर खाना स्टोर करके रखता है। जब तक वो पौधे में चेंज नहीं होता तब तक वो न्यूट्रिशन जो है इस सीड से ही मिल जाता है। इसके बाद जो स्पोर्स वाले होते हैं ना, इनके अंदर नेकेड एम्ब्रियो होगा एंड ये यूनिसेल्यूलर होते हैं और मल्टी सेल्यूलर होते हैं सीड्स। ये डिफरेंसेस आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट कमिंग टू सीड्स जो हमने पढ़ा, यानी कि फेनेरोगैमी की हम बात कर रहे हैं। अब हमें सीड के अकॉर्डिंग भी दो ग्रुप्स बना दिए हैं। एंजियोस्पर्मी वो होते हैं जिसमें सीड जो है वो बहुत अच्छे से प्रेजेंट होगा और एनक्लोज होगा कवर के अंदर, और जिम्नोस्पर्मी वो है नेकेड सीड्स जिसमें सीड के बाहर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होगी, वो जिम्नोस्पर्मी में हो गए। और जिनमें सीड्स बहुत अच्छे से पैक्ड है, कवरिंग है, आ, उनको हम एंजियोस्पर्मी में रख देते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, थैलोफाइटा सेक्शन ए हम पढ़ेंगे। रिमेंबर हमने बेसिस ऑफ डिवीजन स्टार्ट करी। हमने बेसिस ऑफ डिवीजन के अंदर क्या क्या देखा था कि बॉडी पार्ट्स देख लो सबसे पहले, उसके बाद हमने डिसाइड किया था कि उनके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा है, स्पोर्स के थ्रू हो रहा है या सीड्स के थ्रू हो रहा है। तो हम स्पोर्स वाला अलग ग्रुप बना देते हैं जिसको हम क्रिप्टोगैमी बोलते हैं, और सीड वाला अलग ग्रुप बना देते हैं जिसको फेनेरोगैमी बोल देते हैं। इसके बाद तीसरा जो हमने बेसिस ऑफ डिवीजन रखा था that was presence of vascular bundles. Xylem है, फ्लोएम है, किस तरीके से एग्जिस्ट कर रहा है। सबसे पहला सेक्शन थैलोफाइटा, इसके अंदर नाम इसका थैलोफाइटा पता है क्यों रखा? क्योंकि इनके अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं थैलस। कोई आपको स्टेम, लीव्स, रूट्स इसमें देखने को नहीं मिलेंगी, ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलते हैं और इसको हम कॉमनली एल्गी भी बोल देते हैं।
ये अपना खाना खुद बना लेते हैं, मोस्टली ग्रीन कलर के होते हैं। और हम वैस्कुलर टिश्यूज भी तो डिसाइड करेंगे इसके अंदर। No vascular tissue, section A के अंदर वैस्कुलर टिश्यू भी नहीं है और plants root stem leaves division भी नहीं है। रिप्रोडक्शन स्पोर्स की हेल्प से होता है, सीड्स की हेल्प से नहीं होता। ज़्यादातर हमें वाटर, यानी कि एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, वाटर में देखने को मिलते हैं एंड दे आर ऑटोट्रॉफिक। खाना तो खुद ही बना लेंगे, क्लोरोफिल वाले हैं ना तो खाना खुद बना लेते हैं। तो let me repeat for you, इनको कॉमनली एल्गी बोलते हैं। रूट स्टेम लीव्स नहीं है ना तो जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा उसको हम थैलस बोल देते हैं, ठीक है, इसलिए नाम थैलोफाइटा रख दिया कि इनके अंदर ये रूट स्टेम लीव्स अलग से नहीं दिखेंगी। वैस्कुलर टिश्यू नहीं है, then reproduce through spores and also found in water and are autotrophic. ये सारे कैरेक्टर्स थैलोफाइटा के। एग्जाम्पल्स देखो इसके, सारे NCERT के एग्जाम्पल्स हैं। पिक्चर्स की हेल्प से ना जल्दी याद होता है। तो कुछ ऐसा दिखता है हमें अल्वा, इसके अंदर कोई प्लांट स्टेम लीफ दिख रही है? नहीं, ऐसा लग रहा है बस लीफी सा स्ट्रक्चर है, बट ये भी कोई लीफ नहीं है, ये पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म इतना ही है बस, इसीलिए इसको थैलस बोल देते हैं। इसमें देखो कह रहा ये कोई स्टेम हमें इसमें अलग से देखने को नहीं मिलेंगी। आपको लग रहा होगा ये स्टेम और लीव्स हैं, but no, actually it is a thallus like structure. इसमें देखो क्लैडोफोरा, सिर्फ इतना सही है Cladophora. Then Ulothrix, Spirogyra, these all are aquatic, पानी में मिल रहे हैं हमें ये, ठीक है। खाना तो खुद बना सकते हैं बट, अ, इनके अंदर रूट स्टेम लीव्स अलग से देखने को नहीं मिलती हैं, छोटे लेवल पर एग्जिस्ट करते हैं ये बहुत। कॉमनली हम इनको क्या बोल देते हैं? एल्गी। तो these are actually the examples of algae. Next are Bryophyta. अब हम सेक्शन बी पर आ चुके हैं बेसिकली। तो ब्रायोफाइटा को हमने एक स्पेशल नाम दिया हुआ है, they are known as amphibians of the plant kingdom. क्यों बोलते हैं एम्फीबियंस? क्योंकि ये हमें लैंड पर भी मिलेंगे और वाटर में भी मिलेंगे, दोनों जगह मिलते हैं, इसलिए amphibians of the plant kingdom. ये यूजुअली हमें डैम्प और शेडी प्लेसेस में मिलते हैं, यानी कि जहाँ मॉइस्चर ज़्यादा होगा, बारिश ज़्यादा हो जहाँ होती होगी, ऐसे फॉरेस्ट में हमें देखने को मिलते हैं। अब इनके अंदर जो डिफ्रेंशिएशन होगा, जो हमें बॉडी के पार्ट्स देखने हैं, लीफ, स्टेम और रूट्स वाले, तो इनके अंदर स्टेम और लीफ तो हमें फिर भी मिल जाती है, बट रूट जैसा स्ट्रक्चर कंप्लीटली डेवलप्ड नहीं है। उस रूट जैसे स्ट्रक्चर की जगह, रूट का काम क्या होता है? प्लांट को सपोर्ट देना, राइट? वो पूरा उस प्लांट को ऊपर तक पहुंचाएगा, जितना लंबा प्लांट होगा उतनी रूट्स उसकी नीचे तक जा रही होती है। अब इसके अंदर हमें थोड़ा सा डिवीजन देखने को मिला, छोटी सी स्टेम आपको दिख जाएगी, लीफ जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा, बट रूट्स अभी भी कंप्लीटली डेवलप नहीं हुई है। उसकी जगह पर हमें राइजॉइड्स नाम के स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। ये, अ, अगर मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो छोटे-छोटे हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जो, अ, ब्रायोफाइटा वाले ऑर्गेनिजम्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। क्या नाम है उनका? राइजॉइड्स।
They do not have vascular tissue, xylem phloem इसके अंदर भी नहीं है जैसे कि सेक्शन ए में थे, ठीक है। और आपको पता चल गया कि ये कहाँ मिलते हैं, डैम्प और शेडी एरियाज में देखने को मिलते हैं। इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं हम, लिवरवोर्ट्स, मोसेस, हॉर्नवोर्ट, इस तरीके से दिखते हैं ये। एंड अगर हम रिप्रोडक्शन की बात करें तो ये भी सेक्शन ए वालों की तरह, थैलोफाइटा की तरह स्पोर्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं। तो आप देख रहे हो जितने सिंपल लेवल पर हैं उतना स्पोर के थ्रू रिप्रोड्यूस कर रहे हैं। एग्जाम्पल्स आपने देख लिया, ये NCERT वाले एग्जाम्पल्स हो गए। लिवरवोर्ट कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, ये छोटे छोटे हो गए, देखो लीफ भी दिख रही है हमें, स्टेम जैसा स्ट्रक्चर भी दिख रहा है, बट इसमें रूट्स नहीं होंगी, ये यहीं पर छोटे छोटे ऐसे थ्रेड जैसे स्ट्रक्चर है जिसको राइजॉइड्स बोलते हैं, सॉइल से कनेक्टेड होगा। This was all about Bryophyta. Important point इसका क्या याद रखना है, they are called as amphibians of the plant kingdom. Next जो हम सेक्शन पढ़ रहे हैं that is टेरिडोफाइटा। इसमें थोड़े से डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स दिख जाएंगे। They are supposed, uh, to be the oldest vascular plants and their body is differentiated into roots, stem and leaves. चलो फाइनली हमें डिफरेंशिएशन देखने को मिल गया, रूट्स भी दिख जाएंगी, स्टेम्स भी दिख जाएंगी, लीव्स भी दिख जाएंगी एंड इनके पास वैस्कुलर टिश्यू भी आ गया सेक्शन सी के अंदर, uh, for the conduction of water and food of course, but reproduction अभी भी इनके अंदर किसके थ्रू हो रहा है, स्पोर्स के थ्रू हो रहा है। तो इस तरीके से क्लासिफिकेशन हुई बच्चों। सेक्शन ए के अंदर स्पोर्स के थ्रू, वैस्कुलर टिश्यू भी नहीं है, बॉडी पार्ट्स भी डिवाइडेड नहीं है। फिर सेक्शन बी में हम आ गए तो उसमें हमें रूट्स नहीं मिली, लीव्स और स्टेम थोड़ी बहुत दिख रही थी। सेक्शन सी में आए तो पूरा प्लांट हमें देखने को मिला एंड वैस्कुलर बंडल्स भी थे, बट रिप्रोडक्शन स्पोर्स के थ्रू कर रहे थे। नाउ यू रियलाइज कि सेक्शंस क्यों बनाए थे। अब इसके अंदर हम देखें तो ये आपको लीफ देखने को मिल रहा है, स्टेम भी इसके अंदर प्रॉपर है एंड इसके रूट्स भी होंगी। इसके अंदर भी होस्टेल, फर्न्स और मार्सिलिया इसके मेन एग्जाम्पल्स हैं जो टेरिडोफाइटा के अंदर आते हैं। मॉसेज और फर्न्स भी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। टेरिडोफाइटा के बाद जो हमें नेक्स्ट सेक्शन पढ़ना है दैट इज जिम्नोस्पर्मे। जिम्नोस्पर्मे यानी कि नेकेड सीड्स वाले प्लांट्स। अब नेकेड सीड्स एज इन उनके बाहर, सीड्स के बाहर कोई कवरिंग नहीं होगी and these are about 650 living species. मतलब ऐसे जिम्नोस्पर्म्स हमें कितने टाइप के देखने को मिल जाएंगे, 650 अलग-अलग स्पीशीज एग्जिस्ट कर रही हैं approx. And they are mostly perennial, evergreen and woody. ऐसे एरियाज में हमें देखने को मिलती है जहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट होंगे। And they have a well developed vascular tissue, xylem phloem अच्छे से है इनके अंदर, बट जाइलम के भी चार कंपोनेंट्स होते हैं, उन चार में से जाइलम वेसल्स इनके अंदर एब्सेंट है और जो फ्लोएम टिश्यू था ना उसके अंदर भी कंपेनियन सेल्स इसके अंदर एब्सेंट होते हैं। देन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं इसके अंदर, मेल और फीमेल अलग-अलग होने वाले हैं। कॉन्स, ये कॉन्स का एग्जाम्पल हो गया और ये हो गया स्ट्रोबिलस, ऐसा दिखता है कुछ। तो हमने अभी प्लांट्स अभी प्रॉपर जो हमारे अंदर दिमाग में फिगर आती है वो वाले प्लांट्स ये नहीं होते।
इनके अंदर ना सीड्स की जगह ऐसे स्ट्रक्चर्स बनते हैं जिनको कॉन्स बोलते हैं, कई में ऐसे स्ट्रक्चर्स बनते हैं जिनको स्ट्रॉबिलस बोलते हैं। तो रिप्रोडक्शन के लिए हमें सीड्स अलग-अलग देखने को नहीं मिलेंगे, हमें ऐसे कॉन्स जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। तो I am sure जब आप यू नो हिल्स पर गए होंगे तो रास्ते में आपको ऐसे पाइन जैसे ट्रीज देखने को मिले होंगे, ये आपने देखा होगा स्ट्रक्चर। इनके ऊपर फ्लावर्स नहीं आते, जो ब्यूटीफुल से फ्लावर्स अलग-अलग कलर के होंगे, इनके अंदर वो फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं होते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स प्रोड्यूस होते हैं। और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इसके, जैसे कि ये साइकस प्लांट आपने देखा होगा, कभी इस पे फ्लावर ग्रो करते हुए नहीं दिखेंगे आपको। प्रॉपर रूट स्टेम लीव जरूर है, जाइलम टिश्यू और वैस्कुलर टिश्यू भी इसके अंदर आ गया है। रिप्रोडक्शन भी सीड्स की हेल्प से हो रही है, बट सीड्स को अलग-अलग नेम दिए गए हैं। नेकेड सीड है, कॉन्स और स्ट्रॉबिलस जैसे, ठीक है। साइकस इसका एक एग्जाम्पल हो गया। ये पाइनस का पेड़ है जिसमें आपको इस तरीके से स्ट्रक्चर्स दिखेंगे। And this is the tree of deodar. Also there is no fruit formation, there are no flowers, the seeds are said to be naked, क्योंकि फ्रूट फॉर्मेशन ही नहीं होनी है जो हमें प्रॉपर फ्लावर्स में देखने को मिलेगी। एंड पाइनस के अंदर एक पॉइंट लिखा हुआ है that their root have an association with fungi and form mycorrhiza. We can say कि एक फंगस है जो पाइनस की रूट्स में रहती है और उसका नाम क्या है, माइकोराइजा। आपको अगर ये याद रहता है तो बहुत अच्छी बात है। देन नेक्स्ट हमें लास्ट सेक्शन जो पढ़ना है दैट इज एंजियोस्पर्म्स। जो आपके दिमाग में प्लांट को लेकर प्रॉपर फिगर आती होगी ना, वो एंजियोस्पर्म्स है बेसिकली। इनके अंदर सीड बियरिंग प्लांट्स होंगे, प्रॉपर सीड्स बन रहे होंगे, फ्लावर्स आ रहे होंगे उनके ऊपर, इसलिए फ्लावरिंग प्लांट्स भी बोलते हैं। प्रॉपर फ्रूट फॉर्मेशन हो रहा होगा। मस्टर्ड प्लांट, सी प्लांट इसके अंदर एग्जाम्पल्स हो गए। जाइलम फ्लोएम बहुत अच्छे से डेवलप्ड है, जाइलम टिश्यू के सारे कंपोनेंट्स इसके अंदर होंगे, फ्लोएम के सारे कंपोनेंट्स भी इसके अंदर होंगे। फ्लावर आगे जाकर फ्रूट फॉर्मेशन करता है। And they also show feature of double fertilization, जो आपको रिप्रोडक्शन चैप्टर में डिटेल में पढ़ना है। नाउ अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमने क्या पढ़ा कि प्रॉपर एक सीड होने वाला है। अगर मैं आपको सीड की लेबलिंग करने के लिए कहूँ तो आप क्या मुझे बताने वाले हो कि एक प्रोटेक्शन होती है बाहर जिसको सीड कोट बोलते हैं, ये इसकी प्रोटेक्टिव लेयर होती है। और इसके अंदर जो हमें वाइट वाइट देखने को मिलता है दैट इज कॉटिलिडन। अब ये कॉटिलिडन क्या करता है, फूड को स्टोर करके रखता है। फूड स्टोर करेगा तभी तो ये हेल्प करेगा, जब तक ये प्लांट में चेंज होता है तब तक इसको न्यूट्रिशन कौन देता है, कॉटिलिडन। अब इसी कॉटिलिडन के बेस पर हमने इसके और ग्रुप्स बना दिए हैं दो। कौन-कौन से ग्रुप्स हैं?
एक है मोनोकॉट्स और दूसरा है डाइकॉट। ये जो कॉट आया है ना, ये एक्चुअली कॉटिलिडन से ही आया है और मोनो का मतलब होता है वन, राइट। और ये जो डाइकॉटिलिडन आया है, di means two and cots as in cotyledon, तो ये हमने दो कॉटिलिडन्स के अकॉर्डिंग रख दिया। एक कॉटिलिडन प्रेजेंट है जिनके अंदर वो मोनो हो गए और जिनके अंदर दो प्रेजेंट हैं वो डाई हो गए। अब उनके अंदर क्या डिफरेंसेस हैं जल्दी से देख लेते हैं। सीड की बात करें तो सीड के बेस पर ही तो नाम रखा गया, वन कॉटिलिडन तो मोनो, टू कॉटिलिडन्स हो गए तो डाइकॉट। इनकी रूट्स भी अलग-अलग होती हैं। अगर हम बात करें मोनोकॉट्स के रूट की तो इनकी रूट्स ना एक्चुअली फाइब्रस हैं, फाइब्रस एज इन इस तरीके से ऐसी रूट्स हमें देखने को मिलती हैं, यहीं से शुरू हो जाएंगी, ठीक है। एंड डाइकॉट्स की रूट प्राइमरी रूट होती है, यानी कि एक ऐसे मेन रूट होगी, उसमें से फिर साइड में से रूट्स ग्रो कर रही होंगी। बचपन में कभी आपने पढ़ा होगा ये वाला फीचर, तो ये रूट्स के डिफरेंसेस इनमें होते हैं। मोनोकॉट्स के फाइब्रस और डाइकॉट्स के प्राइमरी रूट हो गए। स्टेम की बात करें तो इनकी स्टेम फॉल्स या होलो स्टेम बोल देते हैं। जैसे बैम्बू आपने देखा होगा ना, बैम्बू की स्टेम के अंदर स्पेस होता है, तो वैसी स्टेम हो गई मोनोकॉट्स के अंदर। और कंप्लीटली स्ट्रॉन्ग थिक जो स्टेम होती है वो हमें डाइकॉट्स में देखने को मिलती है। अगर हम इनकी लीफ देखें तो पैरेलल वेनेशन, वेनेशन क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। जैसे आपने लीफ देखी होगी तो लीफ के अंदर आपने क्या देखा होगा, उसमें वेन्स जा रही होती हैं। लीफ की वेन्स कैसी होती हैं, कईयों में तो आपको देखने को मिलती है ऐसे बनाया और बिल्कुल ऐसी लाइन लाइन वाली वेन्स देखने को मिल रही होंगी। ऐसी जब वेनेशन होती है उसको पैरेलल बोलते हैं। वेन्स का अरेंजमेंट, वेनेशन, ऐसे बिल्कुल सिमेट्री में लाइन जा रही होंगी तो पैरेलल वेनेशन। और वहीं पर हम देखें जब वेन्स हमें you know इधर उधर ऐसे स्प्रेड करती हुई दिख रही होती हैं कुछ लीव्स के अंदर, उसको हम रेटिकुलेट वेनेशन बोल देते हैं। तो मोनोकॉट्स की जो लीव्स होंगी पैरेलल वेनेशन दिखाएंगी, डाइकॉट्स की जो लीव्स होंगी वो रेटिकुलेट वेनेशन दिखाएंगी। अब एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Potato, sunflower, banyan, wheat and grasses, all these are examples of monocots. Peanuts, beans और mango, these are examples of dicots. इनके प्लांट्स के अंदर ये ये डिफरेंसेस हमें देखने को मिल जाते हैं। तो ये मोनोकॉट और डाइकॉट किसकी वजह से आया? कॉटिलिडन्स की वजह से आया। एंजियोस्पर्म्स की बात कर रहे थे, सेक्शन ई लास्ट वाला सेक्शन था, उसमें भी हमने देखा अगर एक कॉटिलिडन है तो ये वाला ग्रुप बना दो, दो कॉटिलिडन है तो ये वाला ग्रुप बना दो, क्योंकि हमें ये डिफरेंसेस देखने को मिल रहे थे। तो इस तरीके से बच्चों हम क्लासिफिकेशन करते रहते हैं। हमने पढ़ लिए सारे सेक्शंस। नेक्स्ट हमें जो पढ़ना है that is Animalia. मतलब हमने प्लांट को, प्लांट किंगडम जो हमने पढ़ना था वो सारा खत्म कर दिया। उसके बाद एनिमालिया किंगडम हमें डिटेल में पढ़ना है। मैं आपको वापस ले आई हूँ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन पे। हमने मोनेरा कवर किया, प्रोटिस्टा कवर किया, फंगी पढ़ा, प्लांटे ही हमने पढ़ा जो कि काफ़ी बड़ा था, इसके भी पांच सेक्शंस हो गए थे। फिर हमें अब डिटेल में पढ़ना है एनिमेलिया। तो एनिमेलिया किंगडम के अंदर जो हमें क्लासिफिकेशन करनी होगी, रिमेंबर हमने प्लांट्स के कुछ फीचर्स देखे थे, बॉडी पार्ट्स, वैस्कुलर टिश्यूज, ऐसे एनिमल्स के अंदर भी ना हम कुछ डिवीजन डिसाइड करने वाले हैं कि किसके अकॉर्डिंग हम कौन से ग्रुप्स में डालेंगे। As we already know plants और एनिमल्स में तो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, तो इसके अंदर थोड़ी हम रूट स्टेम लीव्स देखेंगे, इसके अंदर हम अलग बेसिस रखने वाले हैं क्लासिफिकेशन का। तो सबसे पहला जो बेसिस प्लांट्स के अंदर होने वाला है दैट इज सिमेट्री। सिमेट्री में क्या होता है, दो टाइप्स की सिमेट्री होती है, एक होती है बाइलेटरल सिमेट्री और एक होती है रेडियल सिमेट्री। हम ऑर्गेनिज्म को सामने रखते हैं और देखते हैं कि अगर हम इसको कट करेंगे तो ये कैसे कट होने वाला है। बाइलेटरल सिमेट्री का मतलब क्या होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है, अगर हम उसको सेंटर में इस तरीके से कट करें तो उसका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड एक दूसरे की मिरर इमेज होना चाहिए। मिरर इमेज यानी कि मिरर में जब हम देखते हैं तो एग्जैक्ट सेम लगते हैं ना, बस लेफ्ट और राइट साइड अलग अलग होती है, तो वही होना चाहिए, ठीक है। That is bilateral symmetry. It is when an organism can be divided into right and left side equally, that is bilateral symmetry. Example देख रहे हो आप, जैसे ये यहाँ पर हाउस फ्लाई है, अगर इसको हम बीच में से ऐसे कट करेंगे तो इसका राइट और लेफ्ट बिल्कुल सेम दिखने वाला है। अगर मैं इसको मान लो ये हाउस फ्लाई है और इसको मैंने ऐसे कट किया बाइलेटरली, तो इसका ये वाला राइट और लेफ्ट हमें सेम देखने को मिलेगा। बट अगर मैं इसको ऐसे कट कर दूं, इस तरीके से कट लगाऊं, तो आगे वाला पोर्शन बैक वाली साइड से मैच ही नहीं करने वाला है। तो यहाँ पर बाइलेटरल सिमेट्री है, यानी कि left and right portion same दिख रहा है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं रेडियल सिमेट्री। तो ये स्टारफिश है, अगर हम इसको कट करें और इसकी सिमेट्री को देखना चाहें, हम इसके इस, इसको रेडियली कट करेंगे तो हमें सारे पार्ट सेम देखने को मिलेंगे। Radially as in radius centre में से हम इसको रेडियस वाइज कट करेंगे, तो जैसे इसमें हमने कट्स लगाए। So it is when an organism is equally spaced around a central point like spikes on a cycle wheel. जैसे आपकी साइकिल का जो व्हील होता है उसके अंदर जो सिल्वर uh, कलर की आपको रॉड्स देखने को मिलती हैं। किसी ऑर्गेनिज्म को कट करेंगे तो हमें हर पोर्शन सेम देखने को मिले, दैट इज रेडियल सिमेट्री। तो क्या वो इस रिमोट के अंदर पॉसिबल है? नहीं। मोस्टली जो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होंगे उसमें रेडियल सिमेट्री बड़ी आसानी से हमें देखने को मिल जाती है। और ये जो एग्जाम्पल है स्टारफिश, इसमें तो आपको पता ही चल गया होगा। तो पहला तरीका क्या है, सिमेट्री डिसाइड कर लेते हैं, बाइलेटरल सिमेट्री है इसके अंदर या फिर रेडियल सिमेट्री है। उसके बाद germ layers, now you need to understand this कि जर्म लेयर्स क्या होते हैं, आपके लिए थोड़ा सा नया है। जब एम्ब्रियो स्टेज होती है ना, सबसे पहले जब फ्यूजन होती है तो बनता है जाइगोट। जाइगोट के बाद वो थोड़ा सा डेवलप होते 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 बन जाता है एम्ब्रियो। अब एम्ब्रियो के टाइम पे ही हमें ये जर्म लेयर्स वाला कॉन्सेप्ट पढ़ना है। एम्ब्रियो के बाद फीटस बनता है, फिर बेबी बनता है and all and all. Embryo के टाइम पे तीन अलग अलग लेयर्स होती हैं, ठीक है। जो सबसे बाहर की लेयर होती है सेल की, जाइगोट तो एक ही सेल से मिलकर बना हुआ होगा। एम्ब्रियो जब बना तो बहुत सारे सेल्स आ गए। सबसे बाहर वाली जो सेल की लेयर थी उसको हमने नाम दे दिया एक्टोडर्म। जो सबसे बाहर वाली लेयर थी उसको हमने क्या नाम दे दिया? एक्टोडर्म। एक्टो का मतलब भी क्या होता है? आउटर। और जो अंदर वाली लेयर थी ना उसको हमने नाम दे दिया एंडोडर्म, क्योंकि ये अंदर की साइड है। एंडोडर्म। एक सेंटर में भी तो लेयर होगी, उसको हमने नाम दे दिया मीजोडर्म। तो ये तीन टाइप की जर्म लेयर्स हो गई जो एम्ब्रियो की स्टेज में हमें मोस्टली एनिमल्स में देखने को मिलती हैं। एक्टोडर्म बाहर वाली, एंडोडर्म अंदर वाली, मीजोडर्म मिडल वाली, सेंटर वाली, ठीक है। तो ये तीन जर्म लेयर्स होती हैं। अब हमें देखना है कि ये जर्म लेयर्स कैसे होंगी। एक्टोडर्म सबसे बाहर वाली हो गई, मैंने आपको बताया, और ये नेल, हेयर, एपिडर्मिस और ऐसे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जैसे ऑर्गन्स को बना रहा होता है, क्योंकि एम्ब्रियो की डेवलपमेंट अभी आगे होनी है। जाइगोट तो एक ही सेल था, ऐसे ही तो बॉडी बनती है, एक सेल से ही सारे सेल्स मल्टीप्लाई करते करते एक बड़ी सी बॉडी बना लेते हैं। तो एम्ब्रियो के स्टेज में जो सबसे बाहर वाली लेयर होगी ना, वो नेल, हेयर, एपिडर्मिस, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को बनाने वाली है आगे जाकर। और एंडोडर्म हो गई इनर मोस्ट लेयर। अब ये देख लेते हैं क्या बनाती है। स्टमक वहीं से बनेगा, उन्हीं सेल से बनने वाला है। And skin colour, then digestive system, respiratory system, urinary bladder, ये हमें एंडोडर्म से इवॉल्व होकर सेल डिवाइड वहां से करेंगे और ये वाले ऑर्गन्स बना लेंगे। और जो एक बीच वाली लेयर थी वो देख लेते हैं, area between ectoderm and endoderm which forms bones, muscles, heart and cartilage. तो ये कहाँ से बना है? मीजोडर्म से बना है, ठीक है। तो ये तीन जर्म लेयर्स हो गई हैं। ये तो हम जर्म लेयर्स की स्टडी कर रहे थे। अब सारे ऑर्गेनिज्म के अंदर सारी लेयर्स उतने अच्छे से ही डेवलप्ड हो ये तो ज़रूरी नहीं है ना। तो इसीलिए हमने पहले क्या समझा कि जर्म लेयर्स कौन-कौन सी होती हैं, क्या-क्या बनाती हैं। अब इसी जर्म लेयर के अकॉर्डिंग हमने ऑर्गेनिजम्स को टर्म्स देनी है according to the number of germ layers. जिनके अंदर दो जर्म लेयर्स होंगी, एक्टो और एंडो, उन ऑर्गेनिजम्स को हम बोल देंगे ये डिप्लोब्लास्टिक है। डाई का मतलब क्या होता है? टू। ये डिप्लोब्लास्टिक है क्योंकि इनके अंदर दो ही जर्म लेयर्स प्रेजेंट है, सबसे बाहर वाली और सबसे अंदर वाली, एक्टो और एंडो। उसके बाद है ट्रिप्लोब्लास्टिक, वो ऑर्गेनिजम्स जिनके अंदर तीन जर्म लेयर्स हैं, तीनों की तीनों, एक्टो भी होगी, एंडो भी होगी और मीजो भी होगी। तो आपको याद रहेगा ना, हमने तीन जर्म लेयर्स देखी, क्या-क्या होती है पहले हमने वो समझा, फिर हमने दो टर्म्स बना दी जिनके अंदर दो ही जर्म लेयर्स हैं, एक्टो और एंडो, उनको तो हम डिप्लोब्लास्टिक बोलेंगे, और जिनके अंदर तीनों जर्म लेयर्स हैं उनको हम क्या बोलेंगे? ट्रिप्लोब्लास्टिक। जो थर्ड कैटेगरी है दैट इज सिलोम। सिलोम का मतलब क्या होता है? ये जो अभी हमने मिडल वाली लेयर पढ़ी है ना सेल्स की, यानी कि मीजोडर्म, कुछ ऑर्गेनिज्म के अंदर उसके बीच में स्पेसेस हो जाते हैं, वो स्पेस सिलोम बनाता है। And what is the use actually, एक हार्ट के अगर हम एग्जाम्पल लें तो हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने के लिए, ऐसे पंप करने के लिए अंदर थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है, तो वो स्पेस सिलोम की हेल्प से आया होगा। तो ऐसे ही बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होंगे जिनकी बॉडी के अंदर कुछ स्पेसेस बन रहे होते हैं, स्पेशली मीजोडर्म के अंदर वो सिलोम की हेल्प से बन रहे होते हैं। तो हमने सिलोम के अकॉर्डिंग ही ना तीन अलग अलग डिविजन्स कर दिए हैं इसकी। सबसे पहले हमें देखना है, okay this is the diagram for you. सबसे बाहर वाली लेयर हो गई एक्टोडर्म, सेंटर वाली हो गई मीजोडर्म और अंदर वाली हो गई एंडोडर्म। मीजोडर्म यानी कि मिडिल लेयर। अब एसिलोमेट्स वो वाले ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके अंदर सिलोम कैविटी नहीं है, यानी कि कोई स्पेस देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। एक्टोडर्म के सेल्स पूरे एक साथ पैक्ड होने वाले हैं। मीजोडर्म की लेयर देखो पिंक वाली, कितने अच्छे से सेल्स पैक्ड हैं, इसके अंदर सिलोम यानी कि कैविटी एग्जिस्ट नहीं कर रही है। एंडोडर्म वाली लेयर हो गई यहाँ पर येलो वाली। उसके बाद जिनके अंदर नहीं है उनको क्या बोलेंगे, एसिलोमेट्स। तो हम ये टर्म्स आगे यूज करने वाले हैं। अगर मैं बोल देती हूँ कि ये ऑर्गेनिज्म एसिलोमेट है तो आप समझ जाएंगे इनके अंदर सिलोम नहीं है, मीजोडर्म के अंदर कैविटी नहीं थी। देन सियोडोसिलोमेट, ये सियोडो वर्ड काफी बार पढ़ा होगा, इसका मतलब होता है फॉल्स। तो इसके अंदर प्रॉपर सिलोम एग्जिस्ट नहीं करता और प्रॉपरली एब्सेंट भी नहीं है। So they have false coelom, they have pouches of mesoderm. Mesoderm पूरी तरीके से प्रेजेंट भी नहीं होगा, एब्सेंट भी नहीं होगा। छोटे-छोटे ना पाउचेज आपको देखने मिल जाएंगे मीजोडर्म के। जब ऐसी कंडीशन देखने को मिलती है तो वो ऑर्गेनिजम्स हो जाते हैं सियोडोसिलोमेट। उसके बाद है सिलोमेट्स, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर प्रॉपर सिलोम एग्जिस्ट करता है, एक बहुत अच्छे से कैविटी देखने को मिलती है। They have a true cavity. उस कैविटी की बाहर की लाइनिंग देखो किससे हो रही है, मीजोडर्म से हो रही है फ्रॉम ऑल द साइड्स। तो ये जो आपको व्हाइट कलर का एम्प्टी स्पेस दिख रहा है ना, दैट इज सिलोम। और उस कैविटी के आसपास ऐसा नहीं है मीजोडर्म नहीं एग्जिस्ट करेगा, मीजोडर्म की कवरिंग होगी उसके अंदर। तो we basically are coelomates, we have a cavity inside, क्योंकि हमारे अंदर तो बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जिनको काम करने के लिए, फंक्शन करने के लिए स्पेस चाहिए, जैसे कि हार्ट। सो पूरी जो गट जो बन रही होती है उसमें स्पेस होता है, that is because of coelom cavity जो हमारी जर्म लेयर्स के अंदर प्रेजेंट थी, मीजोडर्म के अंदर प्रेजेंट थी। अब जर्म लेयर के बाद जो नेक्स्ट हमें कंडीशन देखनी है कि क्या बेसिस हमें रखना है, वो है नोटोकॉर्ड। एक लॉन्ग रोड जैसा स्ट्रक्चर होगा, जो हमारी वर्टिब्रल कॉलम बनी है वो नोटोकॉर्ड से ही बनी है, बट शुरू से ही हमारे अंदर वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट नहीं था, वो तो धीरे-धीरे डेवलप हुआ। तो it is a long rod like structure which runs along the body between nervous tissue and gut. तो ये कहाँ प्रेजेंट होगा, नर्वस टिश्यू और गट के बीच में, और प्रोवाइड करता है मसल्स को स्पेस देता है बेसिकली, ताकि वो अटैच हो सके मूवमेंट के लिए।
ये NCERT का ही डायग्राम है नोटोकोड का। तो आपको समझना क्या है इसके अंदर, ये डॉर्सल एरिया पे प्रेजेंट होगा। तो अब हमें पढ़ना है किंगडम एनिमालिया के बारे में। नाउ इफ यू रिमेंबर, तो किंगडम के बाद जो डिवीजन्स आगे होती जाती है, जब हम और ज़्यादा यू नो क्लासीफाई करते जाते हैं, तो क्या आता था, किंगडम के बाद आता था phylum. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. तो यहाँ पर आपकी NCERT में ना डिवीजन लिखा हुआ होगा। तो जब हम एनिमल्स की बात करते हैं तब हम उसको डिवीजन बोल देते हैं। जैसे सबसे पहले तो आ गया था किंगडम, राइट? तो हम कौन से किंगडम पढ़ रहे हैं अभी? एनिमालिया किंगडम पढ़ रहे हैं। उसके बाद अब जो भी मैं आपको सब ग्रुप्स बताने वाली हूँ, यानी कि वो कौन सी कैटेगरी के अंदर आएंगे, डिवीजन। इसी को ही फाइलम भी बोलते हैं in case of plants and division in case of animals. तो हम यहाँ पर ये जो यहाँ पर पॉरीफेरा और स्पॉन्जेस लिखा है, ये फर्स्ट डिवीजन है। फिर ऐसे हम पढ़ते जाएंगे लास्ट तक, वो डिवीजन्स होती जा रही हैं जो हम इस लेवल पर आ गए हैं, ठीक है। तो एनिमालिया के बारे में आपको पता चला, मैंने आपको बताया कौन-कौन से बेस पर हम डिवीजन करने वाले हैं, उनकी लेयर्स किस तरीके से होने वाली हैं, कैरेक्टर्स क्या-क्या होंगे, आ, आप उनके बॉडी पार्ट्स तो जैसे हम प्लांट्स में देख रहे थे तो हम उसकी जर्म लेयर्स को देखते हैं इसके अंदर, हम नोटोकॉर्ड के बारे में पढ़ते हैं कि नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है या नहीं, उसके बेसिस पे भी आगे देखेंगे हम कि डिवीजन्स कितने टाइप की हैं। फिर हम देखेंगे कि उसके अंदर सिलोम है या नहीं है, सिलोम है तो उनको सिलोमेट की कैटेगरी में रख देते हैं, सिलोम नहीं है तो हम उसको बोल देते हैं ए सिलोमेट एनिमल है। डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक टर्म का यूज करने वाले हैं एक्टोडर्म और एंडो लेयर्स को देखते हुए कि कितने टाइप की जर्म लेयर्स उसके अंदर प्रेजेंट है। सिमेट्री हम देखेंगे, तो इस तरीके से हम टर्म्स यूज करेंगे। सबसे पहला डिवीजन जो एनिमालिया का आता है दैट इज पॉरीफेरा। पॉरीफेरा को कॉमन नेम से हम स्पॉन्जेस भी बुलाते हैं। स्पॉन्जेस ये क्यों नाम रखा होगा? ऑफ कोर्स क्योंकि ये स्पंज जैसे दिखते होंगे। स्पंज कैसा होता है ना, आ, उसके अंदर एयर स्पेसेस होते हैं, बहुत ही सिंपल लेवल के ऑर्गेनिजम्स हैं ये, और मोस्टली मरीन है, यानी कि पानी में मिलते हैं। एक दो ही इसके टाइप होंगे जो हमें फ्रेश वाटर में मिलेंगे। मोस्टली पॉरीफेरन्स जो होते हैं वो मरीन होते हैं। They are at cellular level of organization. Remember level of organization हम पढ़ते हैं cell, tissue, organ, organ system, तो ये वाला सेल्यूलर लेवल पर ही खत्म हो जाता है। Then they are non motile animals, ये एक जगह एक से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हम क्या टर्म यूज करेंगे? नॉन मोटाइल। उसके बाद जो स्पेशल फीचर इन पॉरीफेरेंस के अंदर है ना, that is pores on their body, इसीलिए इनका नाम स्पंजेस भी रखा गया। हमें उसमें छोटे-छोटे छेद देखने को मिलते हैं। तो जितने भी ये पॉरीफेरेंस के एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे उसके अंदर होंगे पोर्स, ठीक है। एंड इन पोर्स से एक कैनाल सिस्टम जा रहा होता है for circulation of water and food. हर चीज़ ना रिलेटेड होती है। ये सारे एनिमल्स मरीन है, पानी में रहने वाले, तो इनकी बॉडी के अंदर जो पोर से कैनाल सिस्टम निकल रहा होगा वो फूड के लिए होगा। कोई स्पेशल ऑर्गन तो है नहीं जिसकी हेल्प से यू नो वाटर या फिर फूड एक जगह से दूसरी जगह जा सके। तो मान लीजिए अगर ये एक स्पंज है किसी भी टाइप का, तो इसके अंदर एक कैनाल सिस्टम होता है। एक साइड से ओपनिंग होती है पोर की जहां से पानी अंदर जाएगा और दूसरी साइड से एक ओपनिंग होगी जहाँ से पानी बाहर चला जाएगा। क्योंकि ये सेल्यूलर लेवल पर ही है तो हर एक सेल पानी को डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेता है with the help of osmosis. और जितने भी मिनरल्स वगैरह हैं या फूड पार्टिकल्स भी हैं वो डिफ्यूजन की हेल्प से इसके अंदर मूव इन और मूव आउट कर जाते हैं। तो कैनाल सिस्टम हो गया जिसकी वजह से पानी अंदर जाएगा एक पोर से और दूसरे पोर से बाहर निकल जाएगा। Last hard outside layer is called as skeleton. कुछ स्पंजेस के अंदर बाहर की जो लेयर होती है वो काफ़ी सख्त होती है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, स्केलेटन बोल देते हैं। ये एग्जाम्पल्स हो गए उसके। ये साइकॉन है, कुछ इस तरीके से दिखता है, इसकी बॉडी पे आपको आराम से छोटे छोटे पोर्स दिख रहे होंगे। ये हो गया स्पंजिला, इसको भी देखेंगे तो इसकी बॉडी पर पोर्स दिखेंगे। And as I told you simple level के ऑर्गेनिजम्स है, इसमें कुछ भी हमें डिवीजन देखने को नहीं मिलने वाली है। Then this one is Euplectella. किस तरीके से है इसकी बॉडी, देखो ये पोर्स दिख रहे हैं ना, एक साइड से ओपनिंग होगी जिससे पानी अंदर चला जाएगा और दूसरी साइड से पानी बाहर चला जाएगा। ऐसा नहीं है ये फिक्स्ड पोर्स है, ये कैनाल सिस्टम यहाँ से शुरू होता है, बाकी पोर्स से भी पानी अंदर बाहर मूव कर देता है। तो ये हो गए पॉरीफेरेंस, मरीन वाटर में मिलते हैं। क्या क्या कैरेक्टर्स हैं ये आपको याद हो गए। इसके बाद हमें पढ़ना है next division which is Coelenterata, और इसको निडेरिया भी बोल देते हैं। मैं इसके एग्जाम्पल्स आपको सबसे पहले दिखाना चाहती हूँ। निडेरिया के एग्जाम्पल्स होते हैं स्टिंग वाले एनिमल्स, जिनके अंदर आपको इस तरीके से कोई स्टिंग देखने को मिल रही होगी। ये एक कॉमन और स्पेशल फीचर हो जाएगा इस वाली डिवीजन के ऑर्गेनिजम्स का। जैसे कि आपने ये तो देखा ही होगा मूवीज के अंदर, इसका नाम है जेलीफिश। उसके बाद कॉरल्स आपने देखे होंगे, ये जो इनके ऊपर टेंटिकल्स जैसा स्ट्रक्चर होता है ना, ये किस लिए होता है? ये ताकि अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके दुश्मनों से। तो पानी के अंदर खुद की प्रोटेक्शन के लिए, डिफेंस मैकेनिज्म के लिए इनकी बॉडी के अंदर टेंटिकल्स मिलते हैं। ये सी एनिमोन है, इसके टेंटिकल्स देखो किस तरीके से स्प्रेड हो गए हैं। ये हाइड्रा है, हाइड्रा के ऊपर भी हमें टेंटिकल्स देखने को मिलते हैं। ये इनके अंदर कुछ तरीके का पॉइजन होगा, तो आसपास कोई एनिमल इनको अटैक करने के लिए आता है ना, तो खुद को बचाने के लिए इस टेंटिकल से उन पर अटैक करते हैं, जिससे पॉइजन उनको हार्म कर सके। उसके बाद जेलीफिश के जो आपको टेंटिकल्स दिख रहे हैं, यहाँ पर कॉरल्स में भी आपको टेंटिकल्स दिखेंगे। ये इस डिवीजन का एक कॉमन फीचर है। और क्या क्या कैरेक्टर्स हैं इसके अंदर? टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। देखो हम ना स्टेयर से आगे बढ़ते जा रहे हैं, जैसे हमने प्लांट्स का कवर किया था क्लास वन क्लास टू, तो लेवल ऑफ डिफिकल्टी बढ़ता जाता है ना, ऐसे ही ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी होने वाला है। टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंदर। इससे पहले जो स्पंजेस में हमने देखा था that had cellular level of organisation. Coelom, इनके अंदर भी सिलोम नहीं है, स्पंजेस के अंदर तो सिलोम बिल्कुल भी नहीं था। उसके बाद अगर हम सिमेट्री की बात करें तो they are showing radial symmetry. और अगर हम स्पंजेस में सिमेट्री की बात करें ना, कुछ एनिमल्स ना ही बाइलेटरल सिमेट्री दिखाते हैं, ना ही रेडियल सिमेट्री दिखाते हैं, उनको बोल देते हैं एसिमेट्रिकल, कि कोई भी सिमेट्री नहीं है उनके अंदर। तो अभी हमने जो स्पंजेस वाली कैटेगरी करी है तो उसमें कोई भी सिमेट्री नहीं देखने को मिलती, एसिमेट्रिकल बोलते हैं उसको। यहाँ पर अगर हम इनकी बात करें, सिलेंटराटा या फिर निडेरिया की बात करें, तो उनके अंदर रेडियल सिमेट्री होती है। Remember radial symmetry starfish के अंदर हमें देखने को मिल रही थी कि अगर हम रेडियस की हेल्प से उसको कट करें तो हमें सारे सेम दिखे, that is called radial symmetry. Diploblastic, diplo का मतलब है two and blastic as in two germ layers, तो इनके अंदर दो जर्म लेयर्स प्रेजेंट होंगी, एक एक्टोडर्म और दूसरी होगी एंडोडर्म। उसके बाद होलोगट, होलोगट का मतलब क्या होता है, गट हो गया सेंटर वाला area, and hollow as in empty, तो सेंटर में से ये एम्प्टी होते हैं। Can move from one place to another, यानी कि मोटाइल है। अगर हम इनको स्पंजेस से कंपेयर करें तो स्पंजेस नॉन मोटाइल थे। दो डिवीजन्स के कैरेक्टर्स के बीच में डिफरेंसेस भी पूछा जा सकता है। जैसे मान लो क्वेश्चन आ गया स्पंजेस और इसको कंपेयर करो, तो आप लिख सकते हैं these are motile, sponges non motile थे। एग्जाम्पल देख लिया आपने, hydra, sea anemone, jellyfish, corals. यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा है सॉलिटरी एंड कॉलोनीज, इसका मतलब क्या होता है, जेलीफिश जो है ना वो आपको अकेली घूमती हुई मिल जाएगी, अकेले रह सकते हैं। जबकि जब हम कॉरल्स की बात करें तो आपको कोई भी कॉरल अकेले नहीं दिखता, they are present in colonies, यानी कि ग्रुप में प्रेजेंट होते हैं ये, right. Coming to the next one, let's have a look at the examples again. ये हो गया हाइड्रा, ये एग्जाम्पल है आपका जेलीफिश का, ये सी एनिमोन है और ये है कॉरल्स। नेक्स्ट डिवीजन जो हमें पढ़ना है that is platyhelminthes. Now platys, ये प्लेटिस से आया है जिसका मतलब होता है फ्लैट, तो इसीलिए हम इसको कॉमनली फ्लैट वर्म के नाम से भी बुलाते हैं। फ्लैट वर्म्स, इनकी जो ऑर्गेनिजम्स होंगे इस डिवीजन के अंदर, उनकी बॉडी रिबन जैसी होगी, इतनी पतली और स्ट्रेट होगी रिबन जैसी, and they do not have coelom, इसलिए हम इनको एसिलोमेट एनिमल्स भी बोल सकते हैं या फिर हम सिंपली लिख सकते हैं नो सिलोम। अगर हम, अ, लेयर्स की बात करें, जर्म लेयर्स की बात करें, तो इसके अंदर तीन जर्म लेयर्स प्रेजेंट है, तभी हमने लिखा है ट्रिप्लोब्लास्टिक। इससे पहले जो थे वो डिप्लोब्लास्टिक थे। वन वर्ड या एमसीक्यू में कभी क्वेश्चन इस चैप्टर से क्या बन जाते हैं, दैट ऐसी कौन सी डिवीजन है जहां से ट्रिप्लोब्लास्टिक स्टार्ट हो जाता है। आ, इससे पहले अभी तक सारे हमने कौन से पढ़े थे, डिप्लोब्लास्टिक थे, ये वाले ट्रिप्लोब्लास्टिक है। तो ऐसी कोई भी स्पेशल फीचर रिलेट करके ना याद किया करो इन डिवीजन्स को। ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी कि थ्री जर्म लेयर्स हो जाएंगी इसके अंदर, एक्टो, एंडो एंड मीजो। अगर हम सिमेट्री की बात करें तो दे शो बाइलेटरल सिमेट्री, यानी कि, अ, लेफ्ट और राइट साइड एक दूसरे के मिरर इमेजेस होंगे। अगर हम इनके न्यूट्रिशन की बात करें तो they could be free living, कि कुछ तो नॉर्मली ऐसे ही एग्जिस्ट कर रहे हैं, कुछ होते हैं पैरासाइट। पैरासाइट यानी कि इनको एक होस्ट बॉडी की रिक्वायरमेंट होगी जिसके ऊपर ये फीड करने वाले हैं। Now for this thing, parasitic nature के लिए इनकी बॉडी के ऊपर सकर्स या फिर हुकर्स प्रेजेंट होते हैं। ये सकर्स एक तरीके से सकिंग लाइक स्ट्रक्चर होगा, माउथ ही होता है वो, एंड वो उससे अटैच हो जाते हैं अपने होस्ट बॉडी से एंड उसका खाना यूज़ करते हैं। तो ये पैरासिटिक नेचर हो गया। तो अगर क्वेश्चन बनता है कि सकर्स और हुक्स कौन से डिवीजन के ऑर्गेनिजम्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, तो आप याद रखेंगे प्लेटिस या फिर प्लेटी हेलमिन्थ्स, फ्लैट वॉर्म्स बोलते हैं जिसको। इसके बाद अगर और हम देखें तो there is digestive cavity. Cavity ये एक पूरा सिस्टम नहीं है सब, first of all, and they have one way for both ingestion के लिए यानी कि फूड को अंदर लेके जाने के लिए and egestion removal of waste के लिए there is only one pathway. इसलिए हम बोलते हैं that they do have mouth but anus is absent in them. लिखा है ना इसके अंदर कि एक ही रास्ता होने वाला है। So they do not have anus, they have only one structure, mouth, for ingestion and also for egestion. इसके बाद अगर हम और एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें तो सिस्टम तो ऑफकोर्स नहीं है। हाउ डू दे एक्सक्रीट? छोटे लेवल इससे पहले वाले ऑर्गेनिजम्स की जो बात कर रहे थे ना, उनके अंदर एक्सक्रीशन बहुत सिंपली डिफ्यूजन की हेल्प से हो जाता है। आपको पता होना चाहिए कि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स पहले क्या-क्या होते हैं। हमारे अंदर अगर हम एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स की बात करें तो there is urea, uric acid, ammonia, carbon dioxide, extra water from the body, some hormones, toxic salts, because we are so complex body. अब ये सिंपल लेवल वाले ऑर्गेनिजम्स हैं, इनके अंदर वेस्ट प्रोडक्ट जो होगा वो यूरिया की कोई छोटी सी फॉर्म होगी, साथ ही साथ हो सकता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो इनका वेस्ट प्रोडक्ट। तो वो डिफ्यूजन जैसे प्रोसेस की हेल्प से ही, क्योंकि ये छोटे-छोटे सेल से ही मिलकर बने हुए हैं, तो डिफ्यूजन की हेल्प से ही सब कुछ एक्सक्रीट कर सकते हैं। यहाँ अगर हम प्लेटी हेलमिन्थ्स की बात करें तो they have a very small structure for excretion जिसका नाम है प्रोटोनेफ्रीडिया। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हमें ये वाला स्पेशल फीचर एनिलिड में जाकर पढ़ना होगा। तो इनके अंदर होता है प्रोटोनेफ्रीडिया जो एक्सक्रीशन में हेल्प करता है प्लेटी हेलमिन्थ्स में, फ्लैटवॉर्म्स। और एक और स्पेशल फीचर जिससे आप याद कर सकते हो कि इनके अंदर इंजेशन और डाइजेशन के लिए सिंगल पाथ ही अवेलेबल है। ये पैरासाइट नेचर के होते हैं इनमें से कुछ, तो इनकी बॉडी के ऊपर सकर्स या हुक्स प्रेजेंट होते हैं जिससे खुद को अटैच करते हैं अपनी होस्ट बॉडी से। ये इसके एग्जाम्पल्स हो गए, जैसे कि यहाँ पर हो गया प्लेनेरिया जिसको बोलते हैं फ्लैट वॉर्म, कॉमनली इसको भी फ्लैट वॉर्म बोलते हैं। ये हो गया लिवर फ्लूक, यहाँ पर इसका माउथ होता है एंड सकर भी यहीं पर प्रेजेंट होता है जिससे खुद को अटैच करता है। इनका, अ, जो नेचर है that is parasitic mode of nutrition. ये देखो टेप वर्म, ये इंटेस्टाइन के अंदर वर्म प्रेजेंट है, बहुत छोटे से वर्म्स होंगे ये, बहुत यू नो माइक्रोस्कोप से हमने पिक्चर ली हुई है एंड इसका अगर हम स्ट्रक्चर देखेंगे तो बहुत छोटे से रिबन जैसे स्ट्रक्चर जैसे दिखेंगे।
एंड ये इंटेस्टाइन के अंदर है, मतलब ये पैरासिटिक नेचर हो गया कि इनको एक होस्ट बॉडी की रिक्वायरमेंट है जिसके फूड को ये खुद कंज्यूम करते हैं। तो सब पढ़ लिया हमने प्लेटीहेलमिन्थ्स के बारे में। अभी हम तीन डिवीजन्स कवर कर चुके हैं। सबसे पहले मैं आपको रिवाइज करा रही थी जो कौन सी थी, स्पंजेस, स्पंजेस वाली, जिनको हम डिवीजन का नाम क्या है, पॉरीफेरेंस। पॉरीफेरेंस यानी कि पोर्स। इसके बाद सेकेंड जो हमने पढ़ा दैट इज निडेरिया, निडेरिया या फिर सीलेंटेरेटा भी बोलते हैं उसको। थर्ड हमने जो डिवीजन पढ़ी है that is platyhelminths, flat worms हो गए। सिलोम की बात करें तो अभी तक कोई भी ऐसी डिवीजन नहीं आई है जिसमें हमें सिलोम दिखे, बट अगर हम जर्म लेयर्स की बात करें तो जो सेकंड वाली डिवीजन है वो डिप्लोब्लास्टिक है, थर्ड वाली डिवीजन यानी कि प्लेटीहेलमिन्थ्स जो है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक है। एग्जाम्पल्स के फीचर्स आपको याद करने होंगे एंड धीरे धीरे आप एग्जाम्पल्स के थ्रू लर्न करोगे ना तो जल्दी इजी लर्न हो जाएगा। जैसे इसमें आपको याद रहेगा हुकर्स की बात हो रही है and they have just one opening known as mouth, जिससे इंजेशन और डाइजेशन होगा। नेक्स्ट हमें पढ़ना है नीमाटोडा या फिर नीमाटोड्स, वो ऑर्गेनिजम्स हो गए। They have false coelom. Remember जब मैं आपको सिलोम के बारे में पढ़ा रही थी तो जिनके अंदर नहीं होता तो वो एसिलोमेट्स हो गए, जिनके अंदर प्रॉपर एक कैविटी बनी हुई है, अच्छी सी ऑर्गेनाइज्ड है, उसको सिलोम बोलते हैं, जो कि हमें हायर लेवल के ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलता है। यहाँ पर लिखा है फॉल्स सिलोम, यानी कि हमें प्रॉपर कैविटी एब्सेंट भी नहीं दिखती और प्रॉपर कैविटी बनी हुई भी नहीं दिख रही है, छोटे छोटे पाउचेस प्रेजेंट है कैविटी के, तभी इसका नाम रखा गया है फॉल्स सिलोम या फिर इसको सियोडोसिलोम भी बोलते हैं, सियोडोसिलोम। ठीक है, सिलोम की कैटेगरी हमने पढ़ ली। देन सिमेट्री की बात करें तो they are bilaterally symmetrical, triploblastic, तीन जर्म लेयर्स होंगी इसके अंदर। अगर हम एक जनरल बॉडी डिजाइन इनका देखना चाहें तो दे आर सिलेंड्रिकल। जब आप एग्जांपल्स देखोगे ना then you will know that why we are calling them cylindrical. Next important feature क्या है इसका, that they are parasitic. Parasitic यानी कि दूसरी होस्ट बॉडी पे सर्वाइव कर रहे होंगे and they are living inside human body. ये हमें इन्फेक्ट कर सकते हैं and cause various diseases like elephantiasis. ये एक ऐसा डिसीज है जिसमें हमारे लिम्स या फिर बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन्स के अंदर इतनी ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है कि हमने उसका नाम ही रख दिया एलिफेंटियासिस, यानी कि एलिफेंट के फुट जैसा फुट, इतनी ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है इसके इन्फेक्शन से। And it is cause because of worm known as Wuchereria, जो हम इसमें देखेंगे। दिस इज द वर्म जो एलिफेंटियासिस नाम की बीमारी करता है। एंड ये आपको दिख रहा है ना, ये ब्लड है, ये आरबीसीज है, उसके अंदर ये चला गया है, ये मॉस्क्यूटो से फैलता है एक जगह से दूसरी जगह। एक ये वाली बीमारी आपने पढ़ी, और भी वर्म्स जो है वो बहुत इन्फेक्शन कर सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ राउंड वर्म्स की, जो ये आए थे एस्कैरिस, इसमें से एक मेल है और एक फीमेल है। ये भी क्या करते हैं, दूसरे ऑर्गेनिजम्स की, दूसरे एनिमल की इंटेस्टाइन के अंदर या फिर गट के अंदर, थ्रोट के अंदर जाकर सर्वाइव करने लग जाते हैं और उन्हीं को अपना होस्ट बना लेते हैं। काफ़ी इन्फेक्शन कॉज करते हैं एस्कैरिस, राउंड वॉर्म भी बोलते हैं इसको। एंड वुचेरेरिया बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है क्योंकि अभी आपको पता चला है कौन सा डिसीज कॉज करता है, एलिफेंटियासिस। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है NCERT के अकॉर्डिंग। ऑल्सो ये एग्जाम्पल आपको दूसरे चैप्टर में भी देखने को मिलेगा, वाई डू वी फॉलो जो आपका चैप्टर है उसमें भी इस एग्जाम्पल की बात करिए तो आप ये भूलेंगे नहीं। These are the examples. Next we have to study Annelida. ये जो डिवीजन है second largest phylum, second largest phylum and the coelom is present. मतलब अब हमारे पास ऐसी डिवीजन आ गई है जिसमें प्रॉपर सिलोम हमें देखने को मिलेगा। इससे पहले वाली जो हमारे पास डिवीजन थी नेमाटोड्स, उसके अंदर देखा ना आपने pseudocoelom, very important point for that division, क्योंकि इकलौती ऐसी डिवीजन है जिसमें हमें क्या देखने को मिला है, सियोडोसिलोम। उससे पहले वाले या तो एसिलोमेट थे, आगे आप देखोगे तो सिलोम पूरे तरीके से आपको देखने को मिलेगा। सो, वो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है सेकंड uh, वाली डिवीजन से, नेमाटोड वाली डिवीजन से। अगर हम सिमेट्री की बात करें तो बायलेटरल, जर्म लेयर्स तीनों हैं तो ट्रिप्लोब्लास्टिक। इसका जो स्पेशल फीचर है ना, that is it is segmented. Now segmented क्या होता है, हम इसको डायग्राम से समझते हैं। ये तीनों एग्जाम्पल्स एनिलिडा के हैं, ये है अर्थवॉर्म, ये है लीच, ये है नीरिस। देखे होंगे ये वर्म्स, आपने सुना भी होगा इनके बारे में। इनकी बॉडी के ऊपर ये जो आपको ऐसे डिवीजन्स देखने को मिल रही है, ऐसे लाइन जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है ना, इसको सेगमेंट्स बोलते हैं। अब ये हमें आउटर एरिया में दिख रहे हैं, कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर हमें इनर सेगमेंटेशन भी देखने को मिलता है। अंदर की साइड सेगमेंट्स होंगे, बाहर से हमें देख के पता भी नहीं चलेगा कि अंदर सेगमेंट्स है या नहीं है। बट एनिलिडा ऐसी एक डिवीजन है जिसके अंदर हमें सेगमेंट्स देखने को मिलते हैं बॉडी के अंदर, एंड इन सेगमेंट्स की हेल्प से ना हम ऑर्गन्स को लोकेट कर सकते हैं कि पहले दो तीन सेगमेंट्स में ये वाला ऑर्गन है, नेक्स्ट हम चलते गए तो इस वाले सेगमेंट के अंदर हमें ये ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं जो आप सीनियर क्लासेस में पढ़ेंगे। So important feature of Annelida, segmented body. Earthworm has segments, leech has segments, Nereis has segments. उसके बाद और क्या फीचर है इसका, that extensive organ differentiation. Why we are mentioning this point? इससे पहले हमें ऑर्गन लेवल वाला कुछ दिख ही नहीं रहा था, बहुत ही छोटे लेवल वाले ऑर्गेनिजम्स थे। एनिलिडा के अंदर अब ऑर्गन फॉर्मेशन स्टार्ट हो गई है। हमें ऑर्गन जो हमारे लिवर, हार्ट, किडनी ऐसे बड़े-बड़े ऑर्गन्स हमारे अंदर इतने डेवलप्ड हैं, इनके अंदर स्मॉल लेवल पे वो बनना स्टार्ट हो जाते हैं, डिफ्रेंशिएशन स्टार्ट हो जाती है उनकी, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल्स आपने देख लिए, एग्जाम्पल्स की हेल्प से आपको याद हो जाएगा एनिलिडा, इसके अंदर ऐसे वॉर्म्स आते हैं। Also some of these has structures like these, जैसे हमने अभी पढ़ा था ना सकर्स और हुक्स प्रेजेंट होते हैं, तो एनिलिडा में भी कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर हुक्स प्रेजेंट होते हैं। आपने सुना होगा हिंदी में जिसको कान खजूरा बोलते हैं, सेंटीपीड्स, मिलीपीड्स, जिनकी बॉडी इतनी बड़ी होती है, इतने सारे सेगमेंट्स होते हैं इनकी बॉडी के ऊपर, वो भी कौन से डिवीजन के अंदर आ जाते हैं, एनिलिडा के अंदर आ जाते हैं। One more important feature of Annelida कि एक्सक्रीशन के लिए ना इनके पास एक स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं नेफ्रीडिया।
क्या बोलते हैं स्ट्रक्चर को? Nephridia, and this is for excretion. इससे पहले हमने पढ़ा था ना प्रोटोनेफ्रीडिया, वो वाला नेफ्रीडिया जो होगा वो बहुत स्मॉल लेवल पर होगा, ये थोड़ा सा ऑर्गेनाइज नेफ्रीडिया है एंड दोनों का फंक्शन है एक्सक्रीशन करना इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर। Next we have to understand what are the differences between platyhelminths and nematodes. तो ये डिवीजन इंपॉर्टेंट है जिससे हम पता लगा सके, दोनों को कंपेयर कर सके, दोनों में ही वर्म्स जैसे स्ट्रक्चर आ रहे थे, तो दोनों के डिफरेंसेस को डिस्कस करेंगे। पहले प्लेटीहेलमिन्थ्स जो हमने डिवीजन पढ़ी है उसके अंदर ना फ्लैट वर्म्स आते हैं। फ्लैट वर्म्स रिमेंबर, रिबन जैसे दिखने वाले। जबकि अगर हम नीमाटोड्स की बात करें तो उसके अंदर हमें राउंड वर्म्स दिख रहे हैं। जो वर्म्स होंगे वो कैसे होंगे? राउंड वर्म्स, इसलिए हम इसको सिलेंड्रिकल शेप वाले भी बोल सकते हैं। और वहां पर कोई सिलेंड्रिकल शेप नहीं बन रही थी, एक्चुअली दे वर फ्लैट, इसीलिए तो नाम प्लेटीहेलमिन्थ्स रख दिया गया, फ्लैट वर्म्स रख दिया गया। और अगर हम, अ, शेप या स्ट्रक्चर को देखें तो that is ribbon like. Let's compare coelom. तो प्लेटीहेलमिन्थ्स में तो सिलोम था ही नहीं, so there was no coelom, और इनको हम एसिलोमेट्स भी बोल रहे थे, यानी कि कोई कैविटी इनमें नहीं प्रेजेंट होगी। If we compare, uh, nematodes with this, तो हमें सियोडोसिलोम देखने को मिला था, फॉल्स सिलोम एग्जिस्ट कर रहा था। ऑल्सो हम देखते हैं नीमाटोड्स के अंदर ना मेल और फीमेल अलग से प्रेजेंट होता है। इससे पहले वाले जो छोटे लेवल वाली डिवीजन्स थी हमें उसमें अलग से मेल और फीमेल देखने को नहीं मिलता है। तो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इसके, जैसे हमारे पास था liver fluke, tape worm, planaria, ये एग्जाम्पल्स हो गए हमारे पास प्लेटीहेलमिन्थ्स के। इसके बाद अगर हम नीमाटोड्स के एग्जाम्पल देखें तो एस्कैरिस और वुचेरिया जो थे वो इसी के एग्जाम्पल थे। तो आपने देखा होगा एस्कैरिस को कितना वर्म जैसा स्ट्रक्चर दिखता है, सिलेंड्रिकल शेप का है। ये भी वर्म्स है बट हमें प्रॉपर वर्म जैसे स्ट्रक्चर्स नहीं दिखते because of their shape which is ribbon like और फ्लैट लाइक। तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपको दोनों को कंपेयर करना होगा। नेक्स्ट जो हमें बहुत इंपॉर्टेंट डिवीजन पढ़ना है ना, that is आर्थ्रोपोडा। ये लार्जेस्ट फाइलम है, सबसे ज्यादा ऑर्गेनिजम्स हमें इसमें देखने को मिलते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट फीचर है। Which division is actually having largest phylum, यहाँ फाइलम लिख दिया है बट इसको हम डिवीजन भी बोल सकते हैं। सो विच डिवीजन और phylum has largest organisms? Arthropoda. Then generally known as insects, यानी कि हमारे पास सबसे ज्यादा वैरायटी इंसेक्ट्स की है हमारी अर्थ के ऊपर। एंड सिलोम इज प्रेजेंट इनके अंदर, बायलेटरल सिमेट्री होगी, ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे, तीनों जर्म लेयर्स प्रेजेंट हैं। अगर आप पीछे की डिवीजन्स को कंपेयर करो तो हम स्टेप वाइज एक एक पॉइंट को डिस्कस करते जा रहे हैं और हमने देखा है सिमेट्री पहले हमें रेडियल मिली थी, उसके बाद हमें बायलेटरल ही देखने को मिल रही है। जर्म लेयर्स देखें तो डिप्लोब्लास्टिक ही था सेकंड वाले डिवीजन तक, उसके बाद ट्रिप्लोब्लास्टिक स्टार्ट हो गया था। उसके बाद हमने देखा प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर जो था सिलोम नहीं था, नीमाटोड्स के अंदर सिलोम आ गया था तो सियोडोसिलोम आया था, उसके बाद पूरा पूरा सिलोम देखने को मिल रहा है। तो ऐसे याद करने की कोशिश करना। Bilateral, triploblastic, segmented, sometimes fused. So इससे पहले जो हमने एलिनेट का मेन फंक्शन पढ़ा था दैट उसकी पूरी बॉडी के ऊपर सेगमेंट्स होते हैं, जैसे अर्थवॉर्म्स के ऊपर हमें लाइंस देखने को मिल रही थी। इसमें आर्थ्रोपोडा के अंदर सेगमेंट्स होंगे, समटाइम्स फ्यूज। फ्यूज सेगमेंट्स क्या होंगे कि हमें प्रॉपर ऐसे अलाइनमेंट नहीं दिख रही है, हो सकता है कुछ में इंटरनल हो और कुछ में एक्सटर्नल हो, और इसके पास वेराइटी भी तो बहुत ज़्यादा है, तो हमें बहुत सारी एक्सेप्शंस भी मिलती हैं इसके अंदर। टफ एक्सोस्केलेटन ऑफ काइटिन, ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं हमें उसके अंदर एक्सोस्केलेटन क्या होता है, टू टाइप के स्केलेटन होते हैं, एक्सो मतलब आउटर वाला और एक होता है एंडोस्केलेटन यानी कि अंदर वाला। तो आर्थ्रोपोडा के अंदर जो बाहर वाला स्केलेटल सिस्टम है या स्केलेटन जिसको हम बोलेंगे, that is made up of chitin, उसको थोड़ा सा हार्ड बना देता है। जैसे अगर आप कॉकरोच को या स्कॉर्पियंस को देखो तो उनकी बॉडी के बाहर एक हार्ड लेयर प्रेजेंट होती है, उसी को एक्सोस्केलेटन बोलते हैं। उसमें हमें सेगमेंट्स भी देखने को मिलते हैं and that is made up of special compound called as chitin. Joint appendages are present. Mostly insects के आपको दो एंटीना मिल जाएंगे, बहुत सारे पैर और हाथ देखने को मिल जाएंगे, तो उसको बोलते हैं अपेंडेजेस। फीट, एंटीना, हैंड्स, ये देखने को मिलते हैं हमें इंसेक्ट्स में, राइट। एग्जाम्पल्स में prawns, scorpio, cockroach, house fly, butterfly, spiders, ये सारी बहुत बड़ी फाइलम है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे। इसमें भी देखो हमें सेगमेंट्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ ऐसे होंगे जिसमें सेगमेंट्स फ्यूज्ड होंगे। ये जो आपको बहुत सारे हाथ पैर दिख रहे हैं ना इनके, ये अपेंडेजेस होते हैं, तो बहुत सारे appendages, feet, antennas are present in this phylum. इसके अंदर भी देखो एंटीना अलग अलग पर्पस हो सकता है एंटीना का। इसके पास तो टेल भी है विच इज पॉइजनस, ये इसी टेल से अटैक करती है और इसके अंदर पॉइजन होता है। इसके बाद अगर हम एक हाउस फ्लाई को कंपेयर करें तो हाउस फ्लाई के भी अपेंडेज आपको देखने को मिल जाएंगे, इनके पास भी एंटीना होते हैं for different uses. They also have these structures called as segments, तो इनके अंदर भी सेगमेंट हमें दिखता है, राइट। सो ये हमारी लार्जेस्ट फाइलम थी आर्थ्रोपोडा। इनका एक्सोस्केलेटन काइटिन से मिलकर बना हुआ है, कईयों में बहुत हार्ड होगा, कईयों में सॉफ्ट देखने को मिल जाएगा। मोस्टली एक्सोस्केलेटन काइटिन से बना हुआ होता है। जॉइंटेड अपेंडेजेस देखने को मिल जाते हैं। फीचर्स को एक बार फटाफट से हम रिवाइज कर रहे हैं। सिलोम हमें इनके अंदर पूरा दिख जाएगा, बाइलेटरल सिमेट्री होती है मोस्टली के अंदर, एंड दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, तीनों जर्म लेयर्स हैं। लार्जेस्ट फाइलम, सबसे ज्यादा वैरायटी हमें आर्थ्रोपोडा में देखने को मिलती है। नेक्स्ट हम जल्दी से डिफरेंसेस को देखेंगे एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में। तो एनिलिडा जो थे उसके अंदर एक्सोस्केलेटन की अगर हम बात करें तो देयर वाज नो थिक एक्सोस्केलेटन, जो कि इतना हार्ड एक्सोस्केलेटन हो, वो उसके अंदर नहीं था। तो हम लिख सकते हैं exoskeleton is not made up of chitin. तो एक्सोस्केलेटन वाला फीचर आप एक लिख सकते हो इनके बीच में, दैट वो काइटिन से मिलकर नहीं बना हुआ। वहीं पे अगर हम आर्थ्रोपोडा की बात करें, so they have an exoskeletal system, exoskeleton जो काइटिन से बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद अगर हम सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो प्रॉपर हमारे जैसा सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं है, बट ऑफ कोर्स सर्कुलेशन के लिए कुछ ना कुछ तो प्रेजेंट होगा। एनिलिडा के अंदर जो ब्लड होगा that travels in blood vessels and that is the actual way, right, जिसमें ब्लड एक जगह से दूसरी जगह जाएगा। तो ब्लड वेसल्स एनिलिडा के अंदर हमें देखने को मिलती है एंड ब्लड जो है वो ब्लड वेसल्स के अंदर ट्रैवल करता है, इसीलिए हम लिख देते हैं their circulatory system is closed. ऐसी टर्म हम इनके लिए यूज कर सकते हैं that they have a closed circulatory system. अब ये फीचर हमें क्यों पढ़ना है? क्योंकि आर्थ्रोपोडा के अंदर एक और स्पेशल फीचर है that their circulatory system is actually open. Open circulatory system का क्या मतलब है? That they do not have blood vessels. इनके अंदर ऐसे ही ब्लड प्रेजेंट होता है जिसमें ऑर्गन्स बेथड लगते हैं, ऐसा लगता है ऑर्गन्स डिप्ड हैं ब्लड के अंदर। दे डोंट हैव वेसल्स जिसके अंदर ब्लड एक जगह से दूसरी जगह जाएगा। इसलिए हमने सर्कुलेटरी सिस्टम को क्या नाम दिया है आर्थ्रोपोडा के अंदर? They have open circulatory system because they do not have blood vessels जिसमें ब्लड ट्रैवल कर सके। एनिलिड्स के अंदर ही हमें इजीली देखने को मिल जाता है। अगर हम एक्सक्रीशन की बात करें so they had nephridia, I told you. इनके पास नेफ्रीडिया नहीं है, इनके पास जो एक्सक्रीशन के लिए स्ट्रक्चर है उसको बोलते हैं मैल्पीगियन ट्यूब्यूल्स। सो ये कुछ फीचर्स हैं जो आपको याद करने होंगे इनके। इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने आपको बताया था एक्सोस्केलेटन वाला एंड ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम जो आर्थ्रोपोडा में है, लार्जेस्ट फाइलम है। एनिलिडा के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज होगा जैसे होना चाहिए, ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड ट्रैवल करता है। So these were the major differences between annelids and arthropods. Next if we see, we are coming to the next phylum जिसको बोलते हैं मॉलस्क। मॉलस्क के अंदर आप याद रख सकते हो ऑक्टोपस जैसे ऑर्गेनिजम्स आते हैं। Coelom is present inside them and they are triploblastic, bilaterally symmetrical, soft bodies, sometimes covered with a shell. Snail भी इसी के अंदर आ जाता है। स्नेल देखा होगा ना आपने, बॉडी उसकी काफी सॉफ्ट होती है बट प्रोटेक्शन के लिए उसके ऊपर एक कवर होता है जिसको शेल बोलते हैं। नॉट सेगमेंटेड, ये भी आप याद रखेंगे, इससे पहले जो हम पढ़ रहे थे बीच में दो डिविजन्स आई थी जो सेगमेंटेड थी। No appendages, we are writing this feature क्योंकि इससे पहले जो हमने अपेंडेजेस वाले ऑर्गेनिजम्स देखे हैं एनिलिडा के अंदर भी आपने अपेंडेजेस जो देखे थे वो, अच्छा जॉइंटेड अपेंडेजेस और नॉर्मल अपेंडेजेस कैसे होते हैं, एनिलिडा के अंदर भी बहुत सारे हाथ पैर थे बट वो एक दूसरे से अटैच्ड नहीं थे, पूरी बॉडी के ऊपर ऐसे फैले हुए थे। वहीं पर अगर हम आर्थ्रोपोडा, एक कॉकरोच को एक, अ, सेंटीपीड से कंपेयर अगर करो तो उसके कितने सारे अपेंडेजेस हमें देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे कॉकरोच के अंदर जिस तरीके से हमें फॉर्मेशन दिख रही है उसको जॉइंटेड अपेंडेजेस बोलते हैं कि अपेंडेजेस एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और पेयर में प्रेजेंट है, right. Now coming to this, कोई अपेंडेजेस नहीं है मॉलस्क के अंदर। They have muscular foot for movement, जैसे मैंने आपको बताया ऑक्टोपस के अंदर आपने देखा होगा जो उसका फुट होते हैं, जो आठ पैर होते हैं। एंड स्नेल्स के अंदर भी कोई अलग से लिम्ब नहीं निकला हुआ है, मस्कुलर, अ, ही ऑर्गन्स होते हैं जो मूवमेंट के लिए हेल्प करते हैं। तो muscular foot for movement, shell is present and they have kidney like organ for excretion. इससे पहले बेचारों के पास किडनी थी नहीं, हम कैसे पढ़ रहे थे, नेफ्रीडिया हो जाएगा जो कि छोटा सा स्ट्रक्चर है एक्सक्रीशन के लिए। देन मैल्पीगियन ट्यूब्यूल्स हमें देखने को मिल रही थी आर्थ्रोपोडा के अंदर, right. They have kidney, mollusc के अंदर किडनी जैसा स्ट्रक्चर एक्चुअली स्टार्ट हो जाता है। और एग्जाम्पल्स देखिए इसके अंदर तो chiton, Pila, Unio and oyster and octopus also, ये सारे मॉलस्क के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद जो हमें देखना है दैट इज अकीनोडर्मेटा। एकाइनो का मतलब होता है स्पाइक्स या स्पाइंस। एक्चुअली इनकी बॉडी के ऊपर स्पाइन जैसा स्ट्रक्चर होता है, कांटों जैसा स्ट्रक्चर होता है, इसलिए इसके लिए यहाँ पर हमने लिख दिया है that they have spiny skin, they are marine, marine water में मिलते हैं मोस्टली। नो नोटोकोड। रिमेंबर हम बेसिस ऑफ डिवीजन स्टार्ट कर रहे थे, तो बेसिस ऑफ डिवीजन में एक्चुअली आप अभी से पढ़ लीजिए इसको, नोटोकोड की प्रेजेंस और एब्सेंस को देखते हुए हमने दो और सब कैटेगरीज बना दी, जिनके अंदर नोटोकोड प्रेजेंट होता है उसको तो हम बोल देते हैं कॉर्डाटा, और जिसके अंदर नोटोकोड एब्सेंट होता है तो उसको बोलते हैं नॉन कॉर्डाटा। अब इसके अंदर नो नोटोकोड है ना, तो ये किसके अंदर आ जाएगा, non chordata. And coelom present, triploblastic, endoskeleton is made of calcium carbonate. अभी तक हम एक्सोस्केलेटन की बात कर रहे थे बच्चों, आर्थ्रोपोडा के अंदर एक्सोस्केलेटन काइटिन से बना हुआ है, बट अकाइनोडर्मेटा के अंदर इनकी बॉडी कैसी है, इनकी बॉडी पर स्पाइंस होते हैं और अंदर वाले स्केलेटन की अगर हम बात करें तो that is made up of calcium carbonate. जैसे हमारा स्केलेटन बना हुआ है दैट इज हार्ड, राइट। हमारा स्केलेटल सिस्टम एंडोस्केलेटन है, हमारा कोई एक्सोस्केलेटन नहीं दिखता है हमें इतना हार्ड। एंडोस्केलेटन कितना ज़्यादा हार्ड है और किससे मिलकर बना हुआ है, ऑफकोर्स कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ है। So they also, uh, show the feature of endoskeleton calcium carbonate. Next important feature is water vascular system. Water vascular system for transportation of water and there are feet like structures जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। सो, दो इंपॉर्टेंट फीचर्स है काइनोडर्मेटा के अंदर क्या हो गए, that they have water vascular system, ये मरीन होते हैं तो ऑफकोर्स इनके अंदर एक डेवलप्ड सा वैस्कुलर सिस्टम होगा जिससे एक साइड से पानी जाएगा, सारे सेल्स पानी को एब्जॉर्ब करेंगे एंड किसी और पॉइंट से पानी निकल जाएगा। Also The important feature of these is excretory organs are absent in this division. Excretory organs इनके अंदर एब्सेंट होते हैं। सिमेट्री अगर हम देखें तो bilateral before birth and radial symmetry after birth. ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये इकलौते ऐसे स्पेशल ऑर्गेनिजम्स हैं कि बर्थ से पहले इनके अंदर जो सिमेट्री थी that was bilateral, फिर उसके बाद जब पूरा ऑर्गन डेवलप कर जाते हैं तो इनके अंदर हमें रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है। एग्जाम्पल्स देखते हैं इसके। एंटीडॉन कुछ इस तरीके से दिखता है हमें, सी कुकुम्बर एंड स्टारफिश, इसको तो सभी जानते हैं स्टारफिश, इसके अंदर रेडियल सिमेट्री हमें देखने को मिलती है। And Echinus, these are the examples of Echinodermata. Now common feature in all of them is इनकी बॉडी के ऊपर हमें स्पाइंस देखने को मिलते हैं, स्पाइनी बॉडी बोलते हैं, इसीलिए इसका नाम रख दिया Echinodermata. They also have spines over their body. इसकी बॉडी पर भी आपको स्पाइंस दिखेंगे, यहाँ तो बहुत अच्छे से स्पाइंस आपको दिख रहे हैं। तो एग्जाम्पल्स इस तरीके से याद करना। नेक्स्ट हमें पढ़ना है phylum Chordata. I told you कि नोटोकॉर्ड के हिसाब से दो हमने ग्रुप्स बना दिए थे। एक था जिनके अंदर कॉर्डाटा प्रेजेंट होता है, जिनको हम कॉर्डेट्स बोल देते हैं, और एक ऐसा है जिसमें, अ, नोटोकॉर्ड एब्सेंट होता है तो उसको नॉन कॉर्डाटा बोल देते हैं। तो नॉन कॉर्डाटा हमने पढ़ लिया है, इकिनोडर्मेटा उसके अंदर आता है। इसके बाद हमें पढ़ना है पूरी कॉर्डाटा फाइलम, यानी कि नोटोकॉर्ड वाले organisms. They will show bilateral symmetry and they are triploblastic, coelom होगा उनके अंदर, एंड इनका स्पेशल फीचर होने वाला है नोटोकॉर्ड। इसकी वजह से ही हम इसको क्या बोल देते हैं, कॉर्डाटा, क्योंकि इनके अंदर नोटोकॉर्ड होता है। और हम देखते हैं कि इन ऑर्गेनिजम्स की कुछ स्टेजेस में इनके पास गिल्स होंगे। Then dorsal nerve cord, they also have dorsal nerve cord. उसके बाद there is post anal tail present at some stages of life. For example in embryonic stages of humans. So it is said कि एम्ब्रियोनिक, जब हम एम्ब्रियो बन रहे होते हैं उस टाइम पे एक एनाल टेल होती है जो पूरी ऑर्गन बनते बनते अपने आप वैनिश हो जाती है। So that is why we have written there is a post anal tail. Then phylum Chordata is also subdivided into two, जिसको बोलते हैं प्रोटोकॉर्डाटा और वर्टिब्राटा। प्रोटोकॉर्डाटा क्या होता है? ये एक ऐसी फाइलम है जिसमें नोटोकॉर्ड हमें कुछ स्टेजेस में दिखेगा, राइट। मरीन है ये, examples are Herdmania, Amphioxus and Balanoglossus. ये आपके NCERT का एग्जाम्पल है, बेलानोग्लॉसस का आपको डायग्राम भी उसमें दिख जाएगा। अगर हम वर्टिब्राटा की बात करें, notochord is converted into vertebral column, जो हमारे अंदर बहुत प्रोमिनेंट है, हम इसको खुद को रिलेट करके भी समझ सकते हैं। अब वर्टिब्राटा जो फाइलम है उसके अंदर आगे सब ग्रुप्स बनेंगे, उनके अंदर हमें टू चेम्बर्ड हार्ट भी देखने को मिलेगा, थ्री भी होगा कुछ में, फोर भी होगा। ऑर्गन्स होंगे जैसे कि kidney for excretion, organ formation start हो गया है। अपेंडेजेस देखने को मिलेगा, अपेंडेजेस लोकोमोशन के लिए होते हैं, मूवमेंट के लिए होते हैं, जो आर्थ्रोपोडा फाइलम से हमें देखने को मिल रहे थे। For example humans have four chambered heart, Frogs have three chambered heart and fishes have two chambered heart. ये सारे के सारे वर्टिब्रेट्स हैं एंड इन्हीं वर्टिब्रेट्स की आगे सिक्स क्लासेस बना दी गई हैं। Let me repeat for you. सबसे पहले हमने कॉर्डाटा पढ़ा, एक प्रोटोकॉर्डाटा, एक वर्टिब्राटा। प्रोटोकॉर्डाटा के अंदर नोटोकॉर्ड वाला डिफरेंस है कि कुछ स्टेजेस में हमें नोटोकॉर्ड दिखता है। वर्टिब्राटा के अंदर यही नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में चेंज हो जाता है, इसलिए हमने नाम रख दिया वर्टिब्राटा। देन अगर हम हार्ट की बात करें तो इसके अंदर अभी सिक्स और सब क्लासेस है ना, तो उसके अकॉर्डिंग हमने देखा ह्यूमंस चार चेम्बर्ड हार्ट वाले हैं, फ्रॉग थ्री और फिशेस टू। सो अब हम इंडिविजुअली इनको पढ़ लेते हैं। सबसे पहली जो हमारे पास क्लास आई है दैट इज साइक्लोस्टोमेटा। ये जॉलेस वर्टिब्रेट्स हैं, वर्टिब्रेट्स तो हैं but jawless, they do not have a jaw. उसके बाद elongated eel like body, eel भी इसका एग्जाम्पल है, और इसके अंदर और भी हमें जो ऑर्गेनिजम्स दिखेंगे वो ईल जैसी बॉडी जैसे दिखते हैं। Circular mouth, slimy and are scaleless. इनकी स्किन के ऊपर एक म्यूकस, एक लिक्विड जैसा सब्सटेंस होगा जो काफ़ी स्टिकी होगा, काफ़ी स्मूथ भी होगा। सो, उससे क्या होने वाला है, उसकी बॉडी स्लाइमी बन जाती है। एंड एक्टोपैरासाइट्स, यानी कि parasite you already know and ये बाहर की बॉडी पर फीड करते हैं। एंडोपैरासाइट जो अंदर जाके होस्ट बॉडी को इन्फेक्ट करे, एक्टोपैरासाइट जो होस्ट बॉडी के बाहर ही सर्वाइव करे। एग्जाम्पल टेरोमाइजॉन एंड मिक्सिन, ये एग्जाम्पल्स आपको दिख रहे हैं। सो ये हो गया आपका first class that is Cyclostomata. इसके फीचर्स आपने देख लिए। इसके बाद हमें बात करनी है पाइसिस की, यानी कि फिश। फिश को ही हम पाइसिस बोलते हैं। इनकी बॉडी के ऊपर बहुत अच्छे से आपको स्केल्स देखने को मिल जाएंगे। They obtain oxygen dissolved in water by using special organ known as gills. Pisces के अंदर हमें गिल्स जैसे ऑर्गन देखने को मिलते हैं for exchange of water. Then body कैसी है, अगर हम शेप की बात करें, स्ट्रीमलाइन, जैसे फिश की बॉडी होती है ना, आगे से भी नैरो होगी एंड पीछे से भी नैरो होगी, बीच में से थिक होगी। So such kind of shape is known as streamline shape. They have a muscular tail which is used for movement. Then they are cold-blooded. What is the meaning of cold-blooded and warm-blooded? Cold-blooded animals वो होते हैं जो बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अपने अंदर का टेम्परेचर एडजस्ट नहीं कर सकते। We are warm-blooded. हमारा ब्लड बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अपने अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन करके रख रहा है। दैट इज कॉल्ड होम्योस्टेसिस, यानी कि हमारा जो ब्लड का लेवल है या टेम्परेचर है दैट इज कंटिन्यूअसली मेंटेन्ड। इनके अंदर वो वाली कैपेबिलिटी नहीं है, इसलिए हम इनको कोल्ड ब्लडेड भी बोलते हैं। They, their heart have only two chambers. Pisces के जो हार्ट होंगे वो दो चेम्बर के होंगे, यानी कि ऑरिकल और वेंट्रिकल। एक ऑरिकल होगा, एक वेंट्रिकल होगा, दैट्स इट।
आगे देखते हैं, एग्जाम्पल्स आपने देखा। अच्छा, एक और चीज़ है इसके अंदर, अगर स्केलेटन उनका कार्टिलेज से बना हुआ है, कार्टिलेज सॉफ्ट बोन जैसा स्ट्रक्चर हो गया, बोन तो बहुत ज़्यादा टाइट होती है, लाइक हार्ड होती है, राइट। यहाँ पर अगर हम बात करें कार्टिलेज की तो वो सॉफ्ट बोन जैसा स्ट्रक्चर है, जैसे कि शार्क्स में देखने को मिलेगा। अगर बोन और कार्टिलेज दोनों से मिलकर बनाए तो ट्यूना एंड रोहू वाले एग्जाम्पल्स हो गए। ये ट्यूना फिश है, ये शार्क फिश है। तो कार्टिलेज की बात करें, शार्क हमें कार्टिलेजिनस होती है एंड जो ट्यूना और रोहू है दीज आर बोनी फिशेस। ये एग्जाम्पल्स भी आप याद कर सकते हो। Coming to the next class, amphibians. Amphi word का मतलब होता है बोथ। अब इनका नाम एम्फीबियन इसलिए रखा क्योंकि ये लैंड पर भी सर्वाइव कर सकते हैं और ये पानी में भी सर्वाइव कर सकते हैं, तो those are called as amphibians. इसको सोचकर आपके दिमाग में सबसे पहले एग्जाम्पल आ रहा होगा फ्रॉग्स। तो फ्रॉग इसी के अंदर आते हैं amphibians. They have mucus glands in their skin. Skin के ऊपर स्पेशल ग्लैंड्स हैं जिनको म्यूकस ग्लैंड बोल रहे हैं। वो कंटिन्यूअसली ना स्लाइमी जैसा म्यूकस सीक्रीट करते रहते हैं। And they have three chambered heart. Respiration की बात करें, क्योंकि इनको लैंड पे भी सर्वाइव करना है, पानी में भी सर्वाइव करना है, तो इनके अंदर गिल्स और लंग्स दोनों मिलने मिल जाते हैं हमें, दोनों देखने को मिलते हैं। एंड ये स्किन के थ्रू भी रेस्पिरेशन करते हैं। तीन तरीके हैं इनके पास रेस्पिरेशन करने के लिए, गिल्स भी हैं, लंग्स भी हैं और स्किन के थ्रू भी रेस्पिरेशन करते हैं। दे ले एग्स, अगर एग्स ले करते हैं तो they have a term, they are known as oviparous. Oviparous कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो एग्स ले करते हैं। इसके कॉन्ट्रास्ट में आता है विविपेरस एनिमल्स। विविपेरस वो एनिमल्स होते हैं जो यंग वंस को डायरेक्टली बर्थ देते हैं। कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो एग्स भी देंगे और यंग वंस को भी जन्म देते हैं, उनको बोलते हैं ओवो विविपेरस। ओवो विविपेरस, ठीक है। सो ये टर्म्स आप याद रखेंगे। दे ले एग्स, आप यहाँ पर सिंपली ये भी लिख सकते हो, they are oviparous, they are found both in water and on land. ये इसका स्पेशल फीचर था। Examples frogs, toads and salamander. अब इनकी स्किन देखोगे ना ध्यान से तो सबकी स्किन पे म्यूकस ग्लैंड्स प्रेजेंट होंगे and they will secrete some kind of mucus like substance, उनको रेस्पिरेशन में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्लास इज रेप्टिलिया। तो रेप्टिलिया के अंदर हमारे पास कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स आते हैं, मैंने अभी आपको मीनिंग बताया। इनकी बॉडी के ऊपर भी स्केल्स देखने को मिलते हैं जैसे पाइसेस की बॉडी पर थे। And they breathe through lungs, only lungs, gills नहीं होते इनके अंदर, जैसे एम्फीबियंस में लंग्स और गिल्स दोनों प्रेजेंट थे। अच्छा, अगर हम एम्फीबियंस की बात करें ना तो वो अपने एग्स को पानी में ही ले करके आते हैं, they lay eggs in the water only. Land पर उनके एग्स जो है वो ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें रेप्टिलिया की, so they lay eggs with tough coverings.
ऐसा एम्फीबियंस के अंदर नहीं था। उनके एग्स के ऊपर कोई टफ कवरिंग नहीं होती, रेप्टिलियंस के एग्स के ऊपर काफ़ी टफ कवरिंग होगी and they do not lay their eggs in water unlike amphibians, वो पानी में अपने एग्स ले करते थे। अगर हम हार्ट की बात करें तो they have three chambered heart and it is not completely developed actually. Amphibians का हार्ट भी थ्री चेम्बर्ड ही था एंड क्रोकोडाइल्स के अंदर एक एक्सेप्शन है ये कि क्रोकोडाइल्स के अंदर जो हार्ट होगा that is four chambered. Four chambered है यानी कि दो ऑरिकल्स प्रेजेंट होंगे और दो वेंट्रिकल्स प्रेजेंट होंगे, जैसे हमारे अंदर होता है। ऊपर वाले दो चेम्बर्स होते हैं हार्ट के, उनको ऑरिकल्स बोलते हैं। नीचे वाले दो चेम्बर्स होते हैं हार्ट के, उनको वेंट्रिकल्स बोलते हैं। अगर मैं बोल रही हूँ किसी के अंदर टू चेम्बर्ड हार्ट है, यानी कि एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल प्रेजेंट होगा। थ्री चेम्बर्ड है यानी कि two auricles and one ventricle. Four chambered heart है यानी कि two auricles and two ventricles. अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें so there are snakes, turtles, lizards and crocodiles जो रेप्टिलिया के अंदर आते हैं। जितना ज़्यादा हम हायर डिवीजन पर आते जा रहे हैं उतने हमें ना जाने पहचाने एनिमल्स के नाम मिलते हैं, तो आप उनके फीचर्स को याद करके बड़े अच्छे से डिवीजन्स को याद करते हो। आपको ज़्यादा ध्यान देना है स्टार्टिंग वाली डिवीजन्स में, क्योंकि वो एनिमल्स के नेम इतने कॉमन नहीं है हमारे लिए एंड साइंटिफिक नेम्स भी हमें NCERT वाले थोड़े बहुत लर्न करने होंगे, सो इसीलिए उस पर ज़्यादा फोकस करना होगा। ये सारे फीचर्स तो आप खुद ही समझ जाओगे। उसके बाद नेक्स्ट जो क्लास आ रही है दैट इज एव्स। एव्स यानी कि बर्ड्स, इनको बर्ड्स बोलते हैं। दे आर वार्म ब्लडेड। अभी तक कोल्ड ब्लडेड थे, ये वार्म ब्लडेड है, यानी कि ये हमारी तरह बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अपने आप को कांस्टेंट रख सकते हैं। अंदर का टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा, हमारा जो टेम्परेचर होगा बॉडी का वो मेंटेन्ड रहेगा, इसी को वार्म ब्लडेड बोलते हैं। फोर चेम्बर्ड हार्ट, क्लियरली इनके अंदर फोर चेम्बर्ड हार्ट है। They breathe through lungs. Special feature of birds is they have feathers for flying. They have beaks also. Now they lay eggs. There is an outside covering of feathers. These are the special features of birds. Examples you already know. This is called white stork. This is ostrich. आपको पहले से ही पता था। और ये जो आपको डक दिख रही है, this is called male tufted duck. ये NCERT के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद आ जाता है मैमेलिया, यानी कि मेमोरी ग्लैंड्स वाले ऑर्गेनिजम्स। मेमोरी ग्लैंड्स क्या होते हैं? These are special glands जो मोस्टली फीमेल बॉडी के अंदर प्रेजेंट होंगे because female will be mothers. Now mothers have mammary glands. ये ग्लैंड्स बेबी को फीड कराने के लिए, बेबी को नरिशमेंट के लिए इनबिल्ट होते हैं, ठीक है। They are warm blooded. Special feature, they have mammary glands for the production of milk which helps in nourishing the child. Four chambered heart, clearly दो ऑरिकल्स और दो वेंट्रिकल्स। इनकी स्किन के ऊपर हेयर प्रेजेंट होते हैं और स्वेट और ऑयल ग्लैंड्स भी प्रेजेंट होते हैं। हमारी बॉडी के ऊपर जो स्वेटिंग होती है, बिकॉज हमारी स्किन के ऊपर कौन से ग्लैंड्स हैं? स्वेट ग्लैंड्स हैं। They give birth to young ones, यानी के लिए इसके, इसके लिए हम टर्म यूज करेंगे, they are viviparous. They give birth to young ones.
Then examples platypus and echidna lay eggs. ये एक्सेप्शन है बच्चों, वैसे तो ये यंग वंस को ही बर्थ देने वाले हैं, बट प्लेटिनस और प्लेटिपस और एकिडना जो है वो एग्स ले करते हैं, तो एक्सेप्शन है, क्वेश्चन बन सकता है। Kangaroos give birth to very poorly developed young ones. Kangaroos भी बर्थ तो यंग वंस को ही देते हैं, but they are not poorly, they are not, uh, very well developed, poorly developed होते हैं, इसीलिए वो मदर की पाउच में प्रेजेंट होते हैं। उनकी बॉडी के ऊपर वेंट्रल साइड पे एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो जो बेबी कंगारूज होंगे वो उसी के अंदर रहते हैं जब तक वो पूरी तरीके से बड़े नहीं हो जाते। So these are special features of Mammalia. इसके अंदर से बहुत सारे क्वेश्चन आने के चांसेस बनते हैं। For example cats, humans and whale also. Then whale is the largest mammal if you know. So this was all about Chordata phylum, जो हमने पढ़ा है कि कौन सी सब क्लासेस थी कॉर्डाटा के अंदर, वर्टिब्रेट्स और पहले आ गया कॉर्ड, प्रोटोकॉर्डाटा और वर्टिब्राटा। फिर हमने प्रोटोकॉर्डाटा के फीचर्स पढ़े और वर्टिब्राटा की सिक्स अलग-अलग क्लासेस पढ़ी। तो इनसे क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस हैं, इनके एग्जाम्पल्स और फीचर्स दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो दैट्स इट बच्चों, Diversity in Living Organisms complete हो चुका है। आप दो तीन बार इस वीडियो को देखो, आपको नोट्स मिल जाएंगे। नोट्स में आप सारे कैरेक्टर्स एग्जाम्पल्स की हेल्प से लर्न कर सकते हो। एग्जाम्पल की हेल्प से ही आपको सारे कैरेक्टर्स एक्चुअली लर्न होने वाले हैं। तो एक फाइलम का या डिवीजन का एक कोई भी अच्छा सा एग्जाम्पल चूज करके उसके फीचर्स लिखो and then it will be easy for you to memorize it. We will soon come up with the next video. Till then, take care of yourself.